आज हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा चैप्टर नंबर फाइव Companies Act, जिसका वेटेज समझ लो अप्रोक्स आठ से बारह मार्क्स ले लो। आठ से बारह मार्क्स का आपका वेटेज है इस चैप्टर का, और मिनिमम आठ मैक्सिमम बारह बारह से ज़्यादा का नहीं आएगा। तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, हर टाइम में एकदम ऐसा पत्थर की लकीर नहीं है कि इतने ही मार्क्स का आएगा, इसलिए एक मिनिमम मैक्सिमम रेंज होती है कि अप्रॉक्स आठ से बारह मार्क्स आप इस चैप्टर का वेटेज ले सकते हैं। मैम चैप्टर क्या है? चैप्टर आपके थर्टी पेजेस का है, बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं है, ईजी है, um, समझने की चीज़ें हैं इसमें, तो समझ समझ के पढ़िएगा। लॉ तो पूरा ही समझने का है, तो लॉ को आप समझ समझ के पढ़ेंगे, जिससे कि आपको केस लॉ वाले क्वेश्चन बन जाएंगे। मैम इसमें हम लोग किस चीज़ के बारे में पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में? इस चैप्टर में हम लोग Companies Act के बारे में पढ़ने वाले हैं। जैसे कि अपन ने पढ़ा कि हर चीज़ को रेगुलेट करने के लिए कानून होते हैं भारत में, जैसे गाड़ियों को रेगुलेट करने के लिए ट्रैफिक रूल्स होते हैं। जैसे अपन ने पढ़ा कि कॉन्ट्रैक्ट्स को रेगुलेट करने के लिए इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट होता है। जैसे कि अपन ने पढ़ा कि पार्टनरशिप को रेगुलेट करने के लिए पार्टनरशिप एक्ट होता है। उसी तरह इंडिया में जितनी भी कंपनीज हैं, जितनी बड़ी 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 कंपनीज देख रहे हो ना आप, आईटीसी, रिलायंस, विप्रो, अदानी, ये जितनी भी कंपनीज देख रहे हो, ये कैसे चलती हैं, इनको कौन से कानून का पालन करना होता है। बहुत ज्यादा हिंदी हो गई क्या? हाँ, I miss Hindi in Bangalore. तो उनको ये जो, जो जितनी भी कंपनीज होती है उनको कौन से कानून का पालन करना होता है, कौन सा लॉ के अकॉर्डिंग आप कंपनी को चलाते हो। एक कंपनी आप चलाते हो तो उसमें उसके लिए आप कौन सा एक्ट फॉलो करते हो? Companies act. कंपनी सांस भी नहीं ले सकती बिना Companies Act को फॉलो किए। जैसे आप अगर रोड में गाड़ी चलाते हो तो आपको ट्रैफिक रूल्स फॉलो करना पड़ता है, राइट। अगर आपने पार्टनरशिप बना के धंधा कर रहे हो <clears throat> तो आपको पार्टनरशिप एक्ट फॉलो करना पड़ता है। उसी तरह अगर आप कंपनी बना करके धंधा कर रहे हो तो आपको Companies Act को फॉलो करना पड़ता है। और अभी प्रेजेंट इंडिया में जो Companies Act चल रहा है, एनफोर्स है, वो है दो हज़ार तेरह वाला एक्ट, दो हज़ार तेरह। तो मैम क्या दो हज़ार तेरह से पहले कोई कानून नहीं था, कोई Companies Act नहीं था? नहीं नहीं, पुराना था। टाइम टू टाइम लॉ के according, change in environment, change in country के अकॉर्डिंग लॉ को भी बदला जाता है। नाइनटीन फिफ्टी का लॉ हम आज फॉलो नहीं कर सकते, वो टाइम टू टाइम चेंज किया जाता है टाइम के साथ। सो, इसीलिए अभी प्रेजेंट में जो Companies Act चल रहा है वो है Companies Act दो हज़ार तेरह, Companies Act दो हज़ार सोलह। और ये सिर्फ Companies Act नहीं है, ये द Companies Act दो हज़ार तेरह, ठीक है। Companies Act दो हज़ार तेरह, मैंने सोलह बोल दिया क्या गलती से? ठीक है, Companies Act दो हज़ार तेरह। एंड मैडम इससे पहले भी एक कानून हुआ करता था, पुराना वाला कानून, जो कि था आपका Companies Act nineteen fifty six। Ma'am ये याद करना है क्या? जरूरी नहीं है। अभी जो प्रेजेंट चल रहा है Companies Act दो हज़ार तेरह है, उसके पहले पुराना हुआ करता था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स, उससे भी पहले एटीन एटी सिक्स होता था, उससे भी पहले दूसरा होता था। तो बहुत सारे पुराने आपके कंपनीज एक्ट थे, टाइम टू टाइम हमने चेंजेस किया, चेंजेस किया। पुराना वाला जो था, इसके जस्ट पुराना वाला वो था Companies Act 1956। फिर गवर्नमेंट ने देखा कि एनवायरनमेंट में बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं, हमारी कंट्री बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही है, तो सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये पुराने वाले एक्ट को रिपील करके नया एक्ट लाया गया Companies Act 2013। अब मैं आपको Companies Act दिखाती हूँ, एमसीए। ये हमारी एमसीए की वेबसाइट है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। अच्छा, आपको पता है ना, जैसे हर चीज़ के लिए मिनिस्ट्री होती है ना हमारी गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट में मिनिस्ट्रीज होती है, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस होती है, ministry of roads and transport होती है, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई होती है, मिनिस्ट्री ऑफ ये टेक्सटाइल्स होती है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री, सब चीज़ की अलग अलग मिनिस्ट्रीज होती हैं। वैसे ही आपके कंपनीज को मैनेज करने के लिए जितने भी ये कंपनी के काम धाम होते हैं, कॉर्पोरेट अफेयर्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं, कंपनी को ना हम कॉर्पोरेट बोलते हैं, कॉर्पोरेट एक ब्रॉडर टर्म है। तो ये जितनी भी कंपनीज से रिलेटेड जो भी वर्क होता है ना, ये कौन सी मिनिस्ट्री देख, देखती है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, जिसको हम एमसीए बोलते हैं। तो ये हमारी गवर्नमेंट की वेबसाइट है, आप देख सकते हैं, ये हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की वेबसाइट है, देखो दिख जाएगा कौन है अभी हमारा present minister of corporate affairs, cutie cutie cutie, इसको क्यूटी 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 निर्मला सीतारमन, ठीक है। और इसके मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है? राव इंद्रजीत सिंह, ठीक है। तो ये हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की वेबसाइट है, यहाँ पर जाके आप कोई भी कानून पढ़ना है पढ़ सकते हो, एलएलपी एक्ट पढ़ना है, बेयर एक्ट पढ़ना है, यहाँ पर क्लिक करके पढ़ सकते हो, आपको सब मिल जाएगा। देखो मैंने Companies Act में क्लिक किया तो पूछ रहा है कौन सा Companies Act पढ़ना है आपको, 2013 वाला कि 1956 वाला? नहीं पढ़ना है भाई 1956 वाला, 2013 वाला पढ़ना है, तो 2013 वाला। अरे भाई ई बुक खोल लेते हैं, जस्ट सेकेंड, ठीक है। ये देखो आपको कोई भी एक्ट पढ़ना हो अपनी इंस्टीट्यूट की वेबसाइट, अपनी एमसीए की वेबसाइट में सब अवेलेबल है। Companies Act पढ़ना है वो भी है यहाँ, कंपटीशन एक्ट पढ़ना है वो भी यहाँ, एलएलपी एक्ट पढ़ना है वो भी यहाँ पर है, पार्टनरशिप एक्ट पढ़ना है वो भी यहाँ पर है, insolvency and bankruptcy code, chartered accountants act, cost and works accountant, CWA CMA act, CS act, societies registration act, और ये बहुत सारे कानून, बेयर एक्ट है यहाँ पर। अब जैसे मैंने Companies Act में क्लिक कर दिया तो ये Companies Act खुल गया। अब मैं आपको क्या दिखाना चाह रही हूँ मैडम, मैं आपको एक चीज दिखाना चाहती हूँ। ये दिख रहा है आपको Companies Act 2013, ये कौन सा है हमारा करंट वर्जन है। लास्ट इसमें अमेंडमेंट, अमेंडमेंट एक्ट आया था 2020 में, क्या उसके बाद अमेंडमेंट नहीं आया है? आ-, आया है भैया, बहुत सारा अमेंडमेंट आया है। अब देखो हर एक्ट के पहले प्रियम्बल होता है। प्रियम्बल क्या होता है? बेसिकली एक इंट्रोडक्शन होता है जो बताता है कि ये एक्ट किस लिए बनाया गया है। तो देखो यहाँ पर प्रियम्बल लिखा है Companies Act का, ये एक्ट बनाया गया है to consolidate and amend laws relating to companies be it enacted by parliament in the sixty fourth year of Republic of India as follows. तो यहाँ पर ये बोला गया है कि ये कानून किसने बनाया? ऑब्वियसली ये सेंट्रल लेवल पे कानून है, तो सेंट्रल लेवल पे कानून हमारी पार्लियामेंट बनाती है। ये कानून कंपनीज के लिए लॉ बनाने के लिए बनाया गया है। अब क्या आप देख सकते हैं, जैसे आप देखो आपका जो आईसीआई का सिलेबस है, आपका जो आईसीआई का सिलेबस है अलग अलग चैप्टर्स में डिवाइडेड है। एक चैप्टर पार्टनरशिप एक्ट का, एक चैप्टर होगा, एक चैप्टर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। उसी तरह Companies Act में जितने भी प्रोविजन होते हैं, पहली बात तो हम उसको सेक्शन वाइज नंबरिंग दे देते हैं। जैसे जितने भी लॉ है, जैसे तीन लॉ है, जैसे टॉपिक जो है आपके बुक में हर टॉपिक को नंबरिंग दी गई है, topic number one, topic number two, topic number three. वैसे ही जितने भी कानून होते हैं सबको नंबरिंग दे दी जाती है, उस नंबरिंग को बोलते हैं हम सेक्शन। अच्छा, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ चुके हो तो सेक्शन मतलब तो पता ही आपको। जैसे देखो ये सेक्शन नंबर वन है, सेक्शन नंबर टू है, इसके अंदर फिर section three, section three A, section four, section five, section six, section seven, section eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen दिख रहा है। तो ऐसे करके Companies Act में टोटल कितने सेक्शन है मैडम? Companies Act में मैम टोटल ऑफ 470 सेक्शन है। बट ये डेटा तब का है जब Companies Act आया था नया नया, जब Companies Act बना था 2013 में। आज के दिन पे एग्जैक्ट 470 सेक्शन नहीं है क्योंकि कुछ सेक्शन डिलीट हो चुके हैं। टाइम टू टाइम हम कुछ कुछ डिलीट कर देते हैं ना जिसकी जरूरत नहीं होती है, तो कुछ सेक्शन डिलीट हो चुके हैं और कुछ सेक्शन कुछ सेक्शन डिलीट हो चुके हैं, कुछ सेक्शन नए नए ऐड हो चुके हैं। तो इसलिए आज की डेट पे 470 सेक्शन है नहीं, कितने सेक्शन है पढ़ने की जरूरत नहीं है। बट जब बना था तब Companies Act में 470 सेक्शन थे और 29 चैप्टर्स थे। 29 चैप्टर्स क्या होता है? चैप्टर्स क्या होता है? आप हर सिमिलर सेक्शन को एक ग्रुप बना देते हो तो उसको बोलते हैं चैप्टर। जैसे देखो ये जो आपका चैप्टर नंबर टू है, चैप्टर टू है इनकॉर्पोरेशन से रिलेटेड, ये कवर करता है सेक्शन थ्री से लेके सेक्शन ट्वेंटी टू तक। तो आपने क्या कर दिया, एक जैसे जो सेक्शन थे, जैसे वन और टू एक जैसा सेक्शन था तो उसको ग्रुपिंग करके चैप्टर वन दे दिया। थ्री से लेके बाईस तक एक जैसे सेक्शन थे, मतलब एक ही टॉपिक के ऊपर बात कर रहे थे, तो उसको ग्रुपिंग करके चैप्टर टू दे दिया। तो आपके जितने भी 470 सेक्शन है उनको हमने अलग अलग चैप्टर में ग्रुपिंग कर दिया, तो उसको बोलते हैं चैप्टर्स। तो आपके Companies Act में टोटल 29 चैप्टर्स थे। आज के दिन पे एक और चैप्टर ऐड हो चुका है। तो अगर प्रेजेंटली आप मेरे को बोलोगे तो मैम आज के दिन पे कितने चैप्टर्स है Companies Act में, तो थर्टी चैप्टर्स है। आज के दिन में तीस चैप्टर है। दिखाऊं, ये देखो चैप्टर वन टू दिखा, chapter one two, chapter three four five six seven, ये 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 है। लास्ट वाला चैप्टर देखो कितने हैं, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन दिखे। आप बोलोगे मैम ट्वेंटी नाइन ही है, लेकिन अमेंडमेंट के द्वारा बीच में एक और चैप्टर इंट्रोड्यूस किया गया था, ये ट्वेंटी वन ए वाला प्रोड्यूसर कंपनी ट्वेंटी वन ए, तो बीच में एक और चैप्टर इंट्रोड्यूस किया गया था अमेंडमेंट के द्वारा, इसीलिए टोटल कितने कितने चैप्टर्स हुए Companies Act में, total twenty nine sorry thirty chapters हैं आपके Companies Act में। समझ में आया? अब कई बार ना हमें कुछ एडिशनल डिटेल्स देने की जरूरत पड़ती है जो कि हम मेन सेक्शन में नहीं देख सकते, तो हम अलग से बोलते हैं कि अलग से एक लिस्ट दे दे रहे हैं, इस लिस्ट से पढ़ लेना। तो कई बार कुछ डिटेल्स होती है जो हम मेन सेक्शन में नहीं इंक्लूड कर सकते, उसके लिए एडिशनल लिस्ट दे देते हैं। उस एडिशनल लिस्ट को बोलते हैं हम स्केड्यूल। स्केड्यूल तो ये स्केड्यूल कितने हैं Companies Act में? Companies Act में सात स्केड्यूल है। देखो आपने पढ़ा भी होगा ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ में ट्वेल्थ अकाउंट्स में जब आप बैलेंस शीट और पीएनएल अकाउंट का प्रोफॉर्मा पढ़ रहे होगे, फॉर्मेट पढ़ रहे होगे, तब आपने पढ़ा होगा कि जो बैलेंस शीट का फॉर्मेट है वो दिया हुआ है शेड्यूल थ्री ऑफ Companies Act में। पढ़े होगे शेड्यूल थ्री तो पढ़े होगे, schedule three of Companies Act. तो देखो कितने शेड्यूल है, शेड्यूल वन है, शेड्यूल टू है, शेड्यूल शेड्यूल थ्री है, शेड्यूल फोर है, फाइव सिक्स सेवन दिखा सेवन। टोटल कितने स्केड्यूल्स है Companies Act में? सेवन। ये मैं बेयर आपको गवर्नमेंट की वेबसाइट से दिखा रही हूँ, ये मैं आपको गवर्नमेंट एमसीए की वेबसाइट से दिखा रही हूँ, ये समझ में आया? तो ये था अपना बेसिक बात, basic introduction about Companies Act. अब आपको एक बेसिक आइडिया आ चुका है कि Companies Act क्या होता है। एक ऐसा कानून है जो कंपनीज को रेगुलेट करता है। आपको अगर कंपनी बना करके धंधा करना है तो बिना Companies Act को फॉलो किए आप नहीं बना सकते। आपको अगर कंपनी बना के धंधा करना है तो आप करेंगे according to Companies Act. Present कौन सा चल रहा है मैडम? 2013। इससे पहले कौन सा था मैडम? 1956। कितने सेक्शन है? जब बना था तो 470 सेक्शन थे। आज के दिन में कुछ एडअप हो चुके हैं, कुछ डिलीट हो चुके हैं। कितने स्केड्यूल है? सेवन स्केड्यूल है आज भी। और कितने चैप्टर्स है आज के दिन पे? थर्टी चैप्टर्स है। पहले ट्वेंटी नाइन चैप्टर्स थे, एक अमेंड होके ऐड हो चुका है, इसलिए आज के दिन पे थर्टी चैप्टर्स है। इसके अलावा मैम कंपनी के बहुत सारे रूल्स भी होते हैं। अब मैं आपको बता रही हूँ रूल्स क्यों, वैसे तो ये थोड़ा टेक्निकल बात हो जाएगा, समझ में आएगा तो ठीक है, नहीं समझ में आएगा तो इग्नोर कर देना। देखो क्या होता है, जो Companies Act है ना वो सिर्फ ढांचा प्रोवाइड करता है, वो सिर्फ ढांचा प्रोवाइड करता है। जैसे मान के चलो उसने बोल दिया कि स्मॉल कंपनी वो कंपनी होगी, प्राइवेट कंपनी वो कंपनी होगी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल कम से कम इतना होगा, minimum paid up share capital इतना होगा। अब minimum paid up share capital कितना होगा वो यहाँ एक्ट में नहीं दिया है। उसके लिए हमने बोल दिया हम रूल्स बनाएंगे, हम रूल्स बनाएंगे, उस रूल्स में पूरी डिटेल्स देंगे। मतलब ना Companies Act जो है ना वो सिर्फ ढांचा बना दिया है, ढांचा बना दिया है, आउटसाइड ऊपर ऊपर से लॉ बता दिया है कि देखो आ, ऐसा है ऐसा है। अब कंप्लीट अगर आपको डिटेल्स जानना है तो रूल्स पढ़ो। तो एक्ट जो है, Companies Act जो है वो कंपनीज रूल्स के बिना अधूरा है। Companies Act जो है वो कंपनीज रूल्स के बिना अधूरा है। आधा से ज्यादा लॉ कंपनीज रूल्स में दिया हुआ है और रूल्स को एक्ट के साथ पढ़ा जाता है। रूल्स कंपनीज रूल्स को Companies Act के साथ पढ़ा जाता है। तो जैसे मान के चलो ऐसा क्यों हुआ, एक लाइन में बताती हूँ कि जैसे मान के चलो मिनिमम पेड अप कैपिटल हमने बोल दिया एक लाख, प्राइवेट कंपनी बनाने के लिए कम से कम एक लाख का कैपिटल चाहिए। तो अब वो हम यहाँ नहीं लिख के हम बोलते हैं कि मिनिमम पेड अप कैपिटल कितना लगेगा, रूल्स में लिखा हुआ है, रूल्स में पढ़ लो, ऐसा बोल देते हैं हम। फिर रूल्स में हम लिख देंगे कि प्राइवेट कंपनी बनाने के लिए मिनिमम एक लाख कैपिटल लगेगा। अब जरूरी तो नहीं है हमेशा एक लाख लगे, अगर गवर्नमेंट को लगेगा कि चेंजेस करने की जरूरत है तो गवर्नमेंट चेंजेस लाएगी, बिल्कुल लाएगी। तो उस सिचुएशन में क्या होता है, जो एक्ट होता है ना वो पार्लियामेंट लेकर के आती है।
पार्लियामेंट लेकर के आती है। पार्लियामेंट लॉ मेकिंग बॉडी है ना हमारी भारत की, पार्लियामेंट लेकर के आती है। और पार्लियामेंट का सेशन मजाक बात नहीं है। पार्लियामेंट में कोई चीज एक्ट लेकर के आना है, पहले लोकसभा में पास करना पड़ेगा, फिर राज्यसभा में पास करना पड़ेगा, फिर प्रेसिडेंट अप्रूवल देगा, तब जाके वो एक्ट बनेगा। ये बेसिक बात है, हिस्ट्री सिविक्स में पढ़े होगे, सिविक्स में, ठीक है। ये बात पता होनी चाहिए सबको कि कानून कैसे बनता है, लॉ कैसे बनता है। अब अगर आपको एक्ट बनाना होगा ना तो वो बहुत मुश्किल प्रोसेस होता है, उसमें बहुत टाइम लग जाता है। और जो रूल्स होती है ना वो हमारी एमसीए लेकर के आती है, गवर्नमेंट एमसीए लेकर के आती है, उसके लिए पार्लियामेंट के पास जाने की जरूरत नहीं होती है। तो इसलिए रूल्स को अमेंड करना इजी होता है। नया रूल्स लेकर के आना एमसीए लेकर के आ जाएगी, पार्लियामेंट का सेशन रखने की जरूरत नहीं है। तो रूल्स अमेंड करना इजी होता है, इसीलिए क्योंकि Companies Act है, Companies Act में हर हर ऑल्टरनेट डेज चेंजेस आते हैं, हर दूसरे दिन चेंजेस आते हैं, कुछ ना कुछ अमेंडमेंट, कुछ ना कुछ अमेंडमेंट आता ही रहता है। तो इसीलिए Companies Act एक ऐसी चीज़ है जिसमें हमें टाइम टू टाइम चेंजेस करना पड़ता है। तो हर चीज़ अगर हम एक्ट में लिख देंगे तो हम तुरंत तुरंत तो पार्लियामेंट को नहीं बोलेंगे भाई चेंज कर चेंज कर। इसीलिए जो Companies Act होता है ना उसमें सिर्फ एक बाहरी डिटेल्स होती है, आउटर डिटेल्स होती है, जो एकदम एकदम स्पेसिफिक डिटेल्ड बातें होती है वो Companies Act में नहीं लिखी होती है, वो उसके रूल्स में लिखी हुई होती है। दोनों एक ही एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, एक्ट और रूल्स को साथ में पढ़ा जाता है। तो इतना मैंने ज्ञान क्यों दिया, इतना ज्ञान मैंने इसलिए दिया कि कंपनीज जो है, कंपनीज द एक्ट का इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कंपनीज रूल्स। बिना कंपनीज रूल्स के आप Companies Act को नहीं पढ़ सकते। जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर देखो आपको टॉप में एक्ट दिख रहा है। अब अगर मैं रूल्स में क्लिक करूंगी तो आपका रूल्स खुल जाएगा। देखो हर चैप्टर से रिलेटेड रूल्स है, जैसे specification of definition rules, prospectus and allotment of securities rules, ये वाला रूल, फलाना रूल, ढिकना रूल, देखो इतने सारे रूल है, शेयर कैपिटल डिबेंचर रूल। तो Companies Act में एक्ट के साथ साथ हम रूल्स को भी पढ़ते हैं, इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए। तो ये थी कुछ बेसिक बात अबाउट Companies Act, जो कि हमारा बेसिक क्लियर हुआ। यहाँ तक क्लियर हुआ Companies Act, यहाँ तक क्लियर हुआ basic introduction, basic introduction about Companies Act, basic introduction about Companies Act. Yes, yes, great, great, ठीक है। तो अब हम लोग मेन टॉपिक में आते हैं। अभी तक तो अपन बकवास कर रहे थे, मतलब एक इंट्रोडक्शन पढ़ रहे थे। यूजुअली ये इंट्रोडक्शन से क्वेश्चन आता नहीं एग्जाम में, तो अभी तक तो अपन एक बेस डेवलप कर रहे थे Companies Act पढ़ने के लिए। अब फाइनली अपन Companies Act चालू करते हैं। और आपको पता है किसी भी एक्ट का सेक्शन वन जो होता है वो एप्लीकेबिलिटी का होता है और सेक्शन टू जो होता है वो डेफिनेशंस का होता है यूजुअली यूजुअली। तो सबसे पहले अपन एप्लीकेबिलिटी पढ़ेंगे कि Companies Act किसको किसको एप्लीकेबल होता है। एप्लीकेबिलिटी पढ़ने के पहले हम लोग कंपनी की एक बेसिक डेफिनेशन पढ़ेंगे, कंपनी की एक बेसिक डेफिनेशन पढ़ेंगे।
और आ, मैं आपको सबसे पहले एप्लीकेबिलिटी पढ़ने से पहले मैं आपको ये पैराग्राफ पढ़ाना चाहती हूँ, company and its basic meaning. यहाँ से आपका बेस डेवलप होगा about about what do you mean by companies, what is company and everything. तो अब एक बेस डेवलप करने के लिए मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सबसे पहले एक वर्ड होता है बॉडी कॉर्पोरेट, या इसको बाद में पढ़ाएंगे, ठीक है। सो मैं आपको बॉडी कॉर्पोरेट का ही मतलब बताती हूँ। पहले एक टर्म है बॉडी कॉर्पोरेट, बहुत बार सुना होगा आपने अपनी ज़िंदगी में, और इसको हम लोग कॉरपोरेशन भी बोलते हैं, कॉरपोरेशन, कॉरपोरेशन भी बोलते हैं। ये एक टर्म है। इसका मतलब क्या होता है पता है? बॉडी कॉर्पोरेट या कॉरपोरेशन, इसका मतलब होता है ऐसी बॉडी, ऐसी बॉडी जो प्रॉपर जन्म दी गई है, जन्म, जन्म दी गई है किसी एक्ट के द्वारा, गवर्नमेंट उसको जन्म देती है किसी एक्ट का प्रोसेस फॉलो करके। तो ये जो बॉडी है ना, ये प्रॉपर लॉ की नज़रों में एक लीगल पर्सन बन जाती है, एक लीगल पर्सन बन जाती है। इस बॉडी को बोला जाता है बॉडी कॉर्पोरेट। बॉडी कॉर्पोरेट यानी कि जब आप कोई आ, कोई ऐसी बॉडी बना रहे हो जिसको आप प्रॉपर एक दूसरा इंसान बना रहे हो, जन्म दे रहे हो। कैसे मैडम? किसी ना किसी एक्ट के द्वारा, किसी एक्ट के अकॉर्डिंग आप उसको जन्म दे रहे हो। जैसे अगर कंपनी को जन्म देना है तो Companies Act में प्रोसेस लिखा हुआ है कैसे जन्म दोगे कंपनी को। जो जन्म वर्ड है ना उसको बोलते हैं इंग्लिश में, लीगल टर्म में बोलते हैं इनकॉर्पोरेट करना। इनकॉर्पोरेट यानी जन्म देना, बर्थ देना, इनकॉर्पोरेट, इनकॉर्पोरेट। तो ये लीगल टर्म है। अब इसका मतलब आप समझ गए हैं मेरे हिसाब से, इनकॉर्पोरेट करना। अगर मैं बोल रही हूँ मुझे कंपनी इनकॉर्पोरेट करना है, मतलब मुझे कंपनी बनाना है, मुझे कंपनी को जन्म देना है, और वो कैसे दे सकती हूँ सर? एक कानून के द्वारा, कंपनीज एक्ट के द्वारा। तो आप जब किसी बॉडी को एक अस्तित्व में लाते हैं, एक अस्तित्व में लाते हैं, एक फिजिकल, एक लीगल एग्जिस्टेंस में लाते हैं, by process follow, by a process given in the act, then it is known as incorporation. और जब आप किसी बॉडी को इनकॉर्पोरेट करते हो ना, तो वो अपने आप में एक लीगल पर्सन बन जाती है, उस, उसकी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, उसका परपेचुअल सक्सेशन होता है, परपेचुअल सक्सेशन होता है, और उसके मेंबर्स की लिमिटेड लाइबिलिटी होती है, परपेचुअल सक्सेशन होता है, सेपरेट प्रॉपर्टी होती है। ये कुछ बेसिक फीचर्स होते हैं हर बॉडी कॉर्पोरेट के। कहने का मतलब ये है कि अगर ये है मुकेश अन्ना, मेरे पास मुकेश अन्ना की फोटो तो थी शायद, कहाँ गए मुकेश अन्ना, दिख ही नहीं रहे हैं। ठीक है छोड़ो, मुकेश अंबानी, मुकेश अन्ना नहीं दिख रहे हैं। ये है अपने मुकेश अन्ना। मुकेश अंबानी ने एक कंपनी बना दी, उस कंपनी का नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। एक बात बताऊं, क्या रिलायंस लॉ की नजरों में एक इंसान है? इंसान नहीं, पर्सन है। हाँ, जो रिलायंस है ना वो लॉ की नजरों में एक पर्सन है। क्या मुकेश अंबानी और रिलायंस एक ही इंसान है? नहीं, मुकेश अंबानी और रिलायंस अलग-अलग इंसान है। क्या रिलायंस लॉ की नजरों में एक पर्सन है? हाँ, मतलब रिलायंस को हम बोल सकते हैं अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती है, बिल्कुल रिलायंस अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती है। क्या रिलायंस और मुकेश अंबानी का सेपरेट एग्जिस्टेंस है? Yes, Mukesh Ambani is a separate person, Reliance is a separate person. क्या क्या रिलायंस अपने नाम पे केस कर सकती है? क्या आप किसी कंपनी के नाम पे केस कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। कितने सारे ऐसे केस लॉज होंगे जो आपने, जिसमें आपने कंपनी का नाम देखा होगा, this limited versus this limited. तो क्या एक कंपनी केस कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है। क्या वो खुद अपने नाम पे प्रॉपर्टी होल्ड कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है। और एक कंपनी के केस में मेंबर्स की लिमिटेड लाइबिलिटी होती है। लिमिटेड लाइबिलिटी क्या होती है मैं डिटेल में बाद में समझाऊंगी। सो बेसिकली अगर देखा जाए तो एक बॉडी कॉर्पोरेट क्या होती है? एक बॉडी कॉर्पोरेट कोई भी ऐसी बॉडी होती है जिसको आप प्रॉपरली इनकॉर्पोरेट करते हो किसी एक्ट के द्वारा, यानी कि जन्म देते हो किसी एक्ट के द्वारा, वो प्रॉपर एक रिकॉग्नाइज बॉडी होती है गवर्नमेंट की नजरों में, वो प्रॉपर एक सेपरेट लीगल पर्सन बन जाती है, सेपरेट लीगल एंटिटी बन जाती है जिसका परपेचुअल सक्सेशन होता है, और वो अपने आप में एक इंसान बन जाती है, समझ लो आर्टिफिशियल पर्सन बन जाती है। अब ये तो समझ में आ गया मैम, बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब समझ में आ गया। उसी तरह अब बॉडी कॉर्पोरेट का एग्जाम्पल, मैम कंपनी और बॉडी कॉर्पोरेट एक ही होता है क्या? The answer is no. Body corporate is a much broader term. क्यों? क्योंकि मान के चलो अगर मैं कंपनी की बात करूं तो क्या कंपनी ये सारे कंडीशन फुलफिल करती है? The answer is yes. क्या कंपनी को प्रॉपर इनकॉर्पोरेट किया जाता है किसी एक्ट के द्वारा? यस। कंपनी को एक कानून है, कौन सा कानून है? कानून का नाम है Companies Act. Companies Act के द्वारा इनकॉर्पोरेट किया जाता है, Companies Act के द्वारा इनकॉर्पोरेट किया जाता है। और जो कंपनी होती है उसका सेपरेट लीगल एंटिटी होता है, परपेचुअल सक्सेशन होता है, सेपरेट प्रॉपर्टी होता है, कैपेसिटी टू स्यू होता है। यानी कि क्या एक कंपनी बॉडी कॉर्पोरेट है? क्या ये बॉडी कॉर्पोरेट है? The answer is yes है। अच्छा, अगर मैं एलएलपी की बात करूं तो आपको पता है एलएलपी जो होती है वो भी एक बॉडी कॉर्पोरेट में आएगी। क्यों? क्योंकि क्या एक प्रॉपर एक्ट के द्वारा एलएलपी को जन्म दिया जाता है? Yes, there is a proper act, LLP act 2008, there is a proper act, LLP act, और एलएलपी एक्ट के अकॉर्डिंग एलएलपी को जन्म दिया जाता है, यानी कि इनकॉर्पोरेट किया जाता है। क्या एलएलपी एक सेपरेट लीगल पर्सन है? The answer is yes, LLP is a separate legal person having separate property. तो क्या कंपनी एक बॉडी कॉर्पोरेट है? हाँ। एलएलपी एक बॉडी कॉर्पोरेट है? हाँ। क्या foreign company, madam foreign company India की कंपनी नहीं, बाहर की company, Apple, Apple, all this companies, Apple, Mercedes, all this, क्या ये इंडिया की कंपनी है? नहीं मैडम, इंडिया की कंपनी तो है नहीं। मैकडी इंडिया की कंपनी है? नहीं मैडम, इंडिया की कंपनी तो है नहीं, बाहर की कंपनी है। और जो इंडिया में भी धंधा कर रही है, बाहर की कंपनी है, तो इनको क्या बोलते हैं? Foreign company. क्या फॉरेन कंपनी एक बॉडी कॉर्पोरेट है? The answer is yes, foreign company is also body corporate, क्योंकि इसको प्रॉपर फॉरेन में इनकॉर्पोरेट किया जाता है और इनके भी separate legal entity perpetual succession होते हैं। तो क्या ये सारी चीजें बॉडी कॉर्पोरेट है? The answer is yes. तो क्या आपको एक बेसिक डिफरेंस समझ में आया क्या कि बॉडी कॉर्पोरेट एक बहुत ही ब्रॉडर टर्म है। बॉडी कॉर्पोरेट में सब आ जाते हैं, सब आ जाते हैं, कंपनी भी आ जाती है, एलएलपी भी आ जाती है, फॉरेन कंपनी भी आ जाती है, हर वो बॉडी आ जाती है जो अपने आप में एक सेपरेट लीगल पर्सन होती है, हर वो बॉडी आ जाती है जिसको आप किसी ना किसी एक्ट के द्वारा इनकॉर्पोरेट करते हैं, जो अपने आप में एक सेपरेट लीगल पर्सन होती है। परपेचुअल सक्सेशन भी होता है मैडम। परपेचुअल सक्सेशन यानी कि मेंबर के आने जाने से उनका एग्जिस्टेंस फर्क नहीं पड़ता है। परपेचुअल सक्सेशन यानी कंपनी चलती ही जाएगी, चलती ही जाएगी विम बार की तरह, ठीक है, तो वो होता है परपेचुअल सक्सेशन। तो क्या आप मतलब समझ गए? जैसे फ्लावर, फ्लावर एक ब्रॉडर कैटेगरी है, रोज, रोज एक नैरो कैटेगरी है, rose is just a type of flower. और भी तरह के तो फ्लावर होते हैं ना, लिली भी होता है, सनफ्लावर भी होता है। वैसे ही जो बॉडी कॉर्पोरेट है ना, वो एक ब्रॉडर कैटेगरी है और कंपनी एक नैरोअर कैटेगरी है। कंपनी एक तरह की बॉडी कॉर्पोरेट है, और भी तरह की बॉडी कॉर्पोरेट होती है, जैसे कि एलएलपी, जैसे फॉरेन कंपनी। इतना समझ में आया? इतना समझ में आया? ये वाली बात समझ में आई क्या? इतना समझ में आया? यस, ग्रेट, ठीक है। अब ये समझ में आया तो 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 मैडम अब मैं आपको एक और बात बताना चाहती हूँ, फिर बुक का पैराग्राफ रीड करेंगे। बात ऐसी है कि भारत में, भारत में मुझे बहुत अच्छा लगता है हिंदी बोलने में, भारत में ओके सो अच्छा, नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बॉडी कॉर्पोरेट के कुछ और एग्जांपल देना चाहती हूँ। बॉडी कॉर्पोरेट के कुछ और एग्जांपल देना चाहती हूँ। S B I, State Bank of India, क्या ये एक बॉडी कॉर्पोरेट है? क्या ये एक बॉडी कॉर्पोरेट है? The answer is yes. क्या ये एक बॉडी कॉर्पोरेट है? The answer is yes. क्यों? क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को प्रॉपर एक कानून के द्वारा, प्रॉपर एक कानून के द्वारा बनाया गया है। उस कानून का नाम है एस बी आई एक्ट। हाँ जी, एसबीआई का अलग से एक्ट है, एसबीआई का अलग से कानून है। एसबीआई को एसबीआई एक्ट के अंदर बनाया गया है एक अलग से। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बनाने के लिए अलग से कानून लागू हुआ था, उस कानून का नाम है एसबीआई एक्ट और उसके अंदर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बना। ये बात आपको पता थी पहले से, ठीक है। तो प्रॉपर एसबीआई क्या बॉडी कॉर्पोरेट है? Answer is yes, SBI is a body corporate. क्यों? क्योंकि उसको प्रॉपर एक लॉ के अंदर इनकॉर्पोरेट किया गया है, उसका एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। इतनी बात समझ में आई, ठीक है। अब मैं आपको कंपनी की डेफिनेशन पढ़ाना चाहती हूँ। वैसे तो कंपनी मतलब आप समझ गए हो, लेकिन आपका कंपनीज एक्ट का एक सेक्शन है, सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी, मैं आपको दिखाऊं। ये देखो, ये कंपनीज एक्ट है आपका, ऊपर आ जाते हैं, अच्छा एक्ट में आ जाते हैं वापस से। ये कंपनीज एक्ट है आपका, प्रीलिमिनरी में आ जाते हैं, सेक्शन टू में आ जाते हैं। जैसे ही मैंने सेक्शन टू में क्लिक किया वैसे ही खुलना भाई, यार ये बहुत इंटरनेट इंटरनेट छोड़ो छोड़ो, ठीक है, इंटरनेट नहीं चल रहा है, नहीं तो मैं आपको दिखा देती। आपका कंपनीज एक्ट का एक सेक्शन है, सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी। ये सेक्शन आपको कंपनी को डिफाइन करता है, ये सेक्शन आपके वर्ड कंपनी को डिफाइन करता है। अब कंपनी मतलब क्या है? कंपनी मतलब सिर्फ वो कंपनी जो कि हमारे कौन से कानून के अंदर बनी है, कंपनीज एक्ट के अंदर बनी है। हर वो बॉडी जो कंपनीज एक्ट के अंदर जन्म ली है, जन्म यानी इनकॉर्पोरेट हुई है। कभी भी मैं इनकॉर्पोरेट बोलूं तो समझ जाना इनकॉर्पोरेट मतलब क्या, जन्म ले रही है, हम बर्थ दे रहे हैं कंपनी को। तो हर वो बॉडी, हर वो कंपनी जो कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग बनी है, जो कंपनीज एक्ट के अंदर जन्म ली है, वो है आपकी कंपनी, चाहे वो प्रेजेंट कंपनीज एक्ट हो चाहे वो पुराना कंपनीज एक्ट हो। अब एक बात बताओ, हमारे इंडिया में कुछ कुछ कंपनीज कितने पचास सालों से है, जैसे कि आईटीसी हो गया, जैसे कि टाटा की कंपनीज हो गई, ये सारी कंपनीज, जैसे कि रिलायंस हो गई, मुकेश अंबानी ने बनाया क्या? नहीं, उनके पापा ने बनाई थी, धीरूभाई अंबानी ने, तो वो तो कितने सालों से है। तब तो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह नहीं आया था, तब तो पुराना कंपनीज एक्ट था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स वाला, एटीन एटी सिक्स वाला और पुराना एक्ट था। तो कंपनी मतलब हर वो कंपनी जो हमारे इंडिया के Company Law के अंदर बनी हुई है, कंपनीज एक्ट के अंदर बनी हुई है, चाहे वो प्रेजेंट वाला कंपनीज एक्ट हो चाहे वो पुराना वाला कंपनीज एक्ट हो। बात समझ में आई? बात समझ में आई? तो कंपनी मतलब अगर मैं कंपनीज एक्ट की बात करूं तो कंपनीज एक्ट में जहां भी मैंने कंपनी वर्ड यूज किया है ना, it means I am only talking about companies act में जहां भी मैंने कंपनी वर्ड का इस्तेमाल किया है, it means I am only talking about those companies which are incorporated under companies act. मतलब मैं सिर्फ उन कंपनीज की बात कर रही हूं जो कंपनीज एक्ट के अंदर बनी है। अगर कोई ऐसी बॉडी है जो किसी दूसरे एक्ट के अंदर बनी है, अगर कोई ऐसी बॉडी है जो किसी दूसरे एक्ट के अंदर बनी है, तो उसको हम कंपनीज एक्ट के अंदर कंपनी नहीं बोलते हैं। बात समझ में आई? बात समझ में आई? ठीक है, मैं थोड़ा भावनाओं में बह जा रही हूँ क्योंकि कंपनीज एक्ट हमारा सब कुछ होता है, तो इसीलिए, बट आपको समझ में आना चाहिए कि कंपनीज एक्ट मतलब सिर्फ वो कंपनी जो कि कंपनीज एक्ट के अंदर बनी हुई है, या तो वो प्रेजेंट Company Law या तो पुराना Company Law. अब जो मैंने आपको ज्ञान दिया उस हिसाब से आप मेरे को एक लाइन में बताओ, क्या एसबीआई कंपनी है? क्या एसबीआई कंपनी है? Is SBI a company? जल्दी बता दो। विजय सिंह नो। विजय, विजय भव, सही आंसर है तुम्हारा। नो नो यस। अच्छा मेरे को पिन कर लेना सब कोई ताकि मेरा स्क्रीन बड़ा हो जाए। uh, तो यस, विजय का आंसर करेक्ट है। SBI is not a company. Shock लगा, शॉक लगा, शॉक लगा, यस लगना चाहिए। SBI is not a company. SBI एक कंपनी नहीं है। क्यों? क्योंकि एसबीआई कंपनीज एक्ट के अंदर नहीं बनी है। एसबीआई का अलग से कानून है, एसबीआई का कानून है, एसबीआई एक्ट, एसबीआई एक्ट के अंदर एसबीआई को बनाया हुआ है, इसीलिए SBI is not a company, rather it is only a body corporate. Body corporate तो है, बॉडी कॉर्पोरेट मतलब कोई भी बॉडी जो किसी ना किसी कानून के अंदर बनी हुई है। अब जैसे देखो एलएलपी, एलएलपी की अगर मैं बात करूं, क्या एलएलपी कंपनी है? नहीं नहीं मैडम, एलएलपी एक दूसरी बॉडी है, एलएलपी कंपनी नहीं है। एलएलपी किस एक्ट कानून के अंदर बनी हुई है? एलएलपी जो आपकी है वो एलएलपी एक्ट के अंदर बनी हुई है, तो ये कंपनी नहीं है, लेकिन क्या ये बॉडी कॉर्पोरेट है? The answer is yes. तो अब क्या आपको बहुत अच्छी तरीके से, बेहतरीन तरीके से कंपनी और बॉडी कॉर्पोरेट का डिफरेंस समझ में आ गया होगा। तो हम ये फर्स्ट वाला पैराग्राफ रीड आउट ले सकते हैं। सबसे पहले आपको बोला गया है कि एक जस्टिस से जस्टिस मार्शल, उन्होंने कॉर्पोरेशन की डेफिनेशन दी। कॉर्पोरेशन यानी बॉडी कॉर्पोरेट। बॉडी कॉर्पोरेट मतलब कोई भी ऐसी बॉडी जिसका एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, जिसका एक आर्टिफिशियल एग्जिस्टेंस है, जो कि लॉ के द्वारा लॉ की नजरों में एग्जिस्ट करती है, वो हो जाएगी आपकी बॉडी कॉर्पोरेट। तो कंपनी क्या है? कंपनी हर वो कंपनी है जो कंपनीज एक्ट के अंदर बनी हुई है। अब कंपनी एक तरह की बॉडी कॉर्पोरेट है, और भी तरह की बॉडी कॉर्पोरेट होती है। तो यहाँ पर हो जाएगा कॉर्पोरेशन क्या है? कॉर्पोरेशन यानी बॉडी कॉर्पोरेट।
कॉर्पोरेशन यानी कि बॉडी कॉर्पोरेट, ठीक है, body corporate. A corporation is the artificial being, एक आर्टिफिशियल ह्यूमन होता है, नॉट ह्यूमन, आर्टिफिशियल पर्सन होता है। जैसे हम लोग नेचुरल पर्सन है, हम लोग नेचुरल पर्सन है, हम लोग खाना खा सकते हैं, हम लोग बोल सकते हैं, हम लोग सांस ले सकते हैं, बट कंपनी भी एक पर्सन है, लेकिन क्योंकि कंपनी सांस नहीं ले सकती, बोल नहीं सकती, तो उसको हम आर्टिफिशियल पर्सन बोलते हैं। आर्टिफिशियल बीइंग यानी आर्टिफिशियल पर्सन। इनविजिबल देख सकते हो नहीं, इंटेंजिबल छू सकते हो नहीं, existence only in law, but law की नजरों में स्टिल उसका एक लीगल एग्जिस्टेंस है, इसीलिए कंपनी को, बॉडी कॉर्पोरेट को बोला जाता है आर्टिफिशियल लीगल पर्सन। अब अगर मैं कंपनी की बात करूं तो नीचे वाले पैराग्राफ में आ जाओ, एक सेक्शन है Companies Act का, उस सेक्शन का नाम है सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी। अब आपके एक पेज बनाने की बारी आ गई है, स्टार्ट हो जाओ, स्टार्ट हो जाओ। मैंने आपको बोला है क्या करना है, आपको एक ब्लैंक पेज लेना है, उसमें ऐसा लाइन खींचना है और हेडिंग देना है सेक्शंस ऑफ Companies Act 2013। जो जो सेक्शन पढ़ते जाएंगे इस लिस्ट में एडअप करते जाना आपकी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है। जैसे सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी पढ़ा तो यहां पर डाल दिया two clause twenty definition of company, खत्म। अब जो जो सेक्शन पढ़ते जाएंगे उसको इस लिस्ट में आप लोग एडअप करते जाएंगे। एक पेज बना लीजिए, एक पेज बना लीजिए, कॉपी का लास्ट पेज बना लो या जोन सा भी, ठीक है, और उसमें एक एक करके हम जो भी जो भी सेक्शंस पढ़ेंगे Companies Act के लिस्ट में डालते जाइएगा। तो सबसे पहला सेक्शन जो हम पढ़ रहे हैं वो हम पढ़ रहे हैं definition of company which is given in section two clause twenty, which says that company means a company. Wow, what a definition. What is company? Company means a company. What is pencil? Pencil means a pencil. Ha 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 ha. ठीक है, तो what is company? What a definition. Company means a company. But खत्म नहीं हो रही डेफिनेशन यहाँ। Which is incorporated. Madam incorporated का मतलब मैं आपको बता चुकी हूँ, बर्थ देना, जन्म देना, जन्म, ठीक है। तो company means a company which is incorporated under which act? This act. This act यानी Companies Act 2013, this act यानी Companies Act 2013 और any other previous company law या फिर पुराना Companies Act जैसे कि Companies Act 1956, 1886 and so on. तो company means a company which is incorporated under this act और any other previous company law. ये बात समझ में आई? हाँ मैडम, ये समझ में आ गई। अब ये सेकंड वाला पैराग्राफ पढ़ लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है इन अदर वर्ड्स, एक हैने नाम के बंदे थे, उसने बोला कंपनी क्या है? कंपनी एक इनकॉर्पोरेटेड बॉडी है। ऑब्वियसली कंपनी को आप प्रॉपर लॉ के द्वारा जन्म देते हैं, लॉ के द्वारा इनकॉर्पोरेट करते हैं और इसीलिए इसको बोलते हैं इनकॉर्पोरेटेड बॉडी। आपको पता है कौन जन्म देता है? गवर्नमेंट जन्म देता है आपकी कंपनी को। जब तक गवर्नमेंट हाँ नहीं बोलेगा ना, आपकी कंपनी नहीं बनेगी। जब गवर्नमेंट हाँ बोलता है ना कि आज से आपकी कंपनी जन्म ली, उस दिन से आपकी कंपनी जन्म लेती है। जैसे बच्चा जब पैदा होता है तो डॉक्टर जब डिलीवरी करता है तो बोलता है ना बधाई हो बच्चा हुआ है, बधाई हो। तो जब डॉक्टर डिलीवर करता है बच्चा को और फिर जब बोलता है बधाई हो, तो आप बोलते हो कि आप बच्चे का जन्म हो गया है। तो वैसे ही कंपनी का जन्म कब होता है, कौन देता है कंपनी को जन्म? एक एक्ट के द्वारा गवर्नमेंट से आप इनकॉर्पोरेट कराते हैं।
गवर्नमेंट जब आपकी मंजूरी दे देते हैं ना, हाँ हम अप्रूव करते हैं, ये कंपनी आपकी एग्जिस्टेंस में आ चुकी है, बधाई हो कंपनी ने जन्म लिया है, तो जाके आपकी कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है। So company is an incorporated body जिस जो कि एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है जिसको लॉ बनाता है। अच्छा, बच्चे को तो इंसान बनाते हैं, कंपनी को कौन बनाता है? कंपनी को लॉ बनाता है, ठीक है। तो कंपनी क्या है? एक आर्टिफिशियल पर्सन है which is created by law, जिसकी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। सेपरेट लीगल एंटिटी का मैं बत, मतलब बता चुकी हूँ कि कंपनी एक अलग इंसान है, मुकेश अंबानी एक अलग इंसान है, रिलायंस इंडस्ट्रीज एक अलग इंसान है, मतलब सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। Perpetual succession, member may come member may go but the company is forever, just like boys may come and go but the lipstick is forever, वैसा ही परपेचुअल सक्सेशन मतलब कंपनी चलती ही जाएगी चलती ही जाएगी विम बार की तरह। और कंपनी का एक कॉमन सील होता है, कॉमन सील यानी ठप्पा। क्या कंपनी एक इंसान है हम जैसा सांस लेने वाली, हाथ है कंपनी के? नहीं मैडम हाथ तो नहीं है। तो क्या वो शोले की ठाकुर है? नहीं नहीं, वो शोले की ठाकुर भी नहीं है, बट कंपनी के हाथ तो होते नहीं है, तो वो साइन कर सकती है क्या? नहीं, तो कंपनी साइन नहीं कर सकती, तो उसका एक ठप्पा होता है, ऑफिशियल सील जिसको बोलते हैं, ऑफिशियल सील जो हम ठप्पा लगाते हैं डॉक्यूमेंट्स में, तो उसको बोलते हैं कॉमन सील। तो ये सारी प्रॉपर्टीज होती हैं कंपनी की। तो ये एक बेसिक बात थी कंपनी के बारे में, कंपनी का बेसिक मीनिंग, ठीक है। तो अब अगर ये समझ में आ गया होगा तो इसके बाद करने के बाद हम एप्लीकेबिलिटी करेंगे। What is the applicability of Companies Act? Companies Act किसको किसको एप्लीकेबल होता है? तो सबसे पहली बात तो Companies Act, Companies Act किसको एप्लीकेबल होगा? Companies Act हर कंपनी को एप्लीकेबल होगा, कंपनी को तो एप्लीकेबल होगा ही। अब बताओ मेरे को एक बात, क्या Companies Act कंपनी को एप्लीकेबल नहीं होगा? बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा, कंपनीज के लिए ही तो बना हुआ है Companies Act. तो क्या सिर्फ कंपनीज को अप्लाई होगा? नहीं नहीं नहीं, और भी कुछ बॉडीज होती है जिनको अप्लाई होगा। तो कंपनी में तो यहाँ तो सिर्फ वो लोग आ जाएंगे जो Companies Act के अंदर बनी हुई है। फर्स्ट वाले पॉइंट में सिर्फ वो वाली कंपनीज आएंगी जो Companies Act के अंदर बनी हुई है। बट एक बात बताऊं आपको मैं, आपको मैं एक बात बताऊं, कुछ होती हैं बैंकिंग कंपनी, एसबीआई की बात नहीं कर रही हूँ ना मैं, एसबीआई अलग ही है, एसबीआई का अलग कानून है, एसबीआई की बात नहीं कर रही हूँ मैं, बची कुची बैंकिंग कंपनी की बात कर रही हूँ, जैसे हो गया आपका HDFC, PNB, bank of Baroda, जितनी बची कुची बैंकिंग कंपनी है उनकी बात कर रही हूँ। आपको पता है बैंकिंग कंपनीज के लिए एक अलग से कानून बनाया हुआ है, उस कानून का नाम है banking companies regulation act, banking regulation act 1949, banking regulation act 1949। तो बैंकिंग कंपनीज के लिए एक अलग से कानून बनाया हुआ है सिर्फ बैंकिंग कंपनीज के लिए। अच्छा, ये वाला कानून एसबीआई को अप्लाई नहीं होता है, एसबीआई अलग अलग स्वैग में जी रहा है, एसबीआई अलग स्वैग में जी रहा है, उसके लिए अलग से एक एक्ट है एसबीआई एक्ट, उसको तो जाने दो, उसको तो जाने दो, उसको तो छोड़ो एक बार। जो बची कुछ बैंकिंग कंपनीज होती हैं उनको बनाने के लिए अलग से कानून बनाया गया, उस कानून का नाम है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। अब ये जो बैंकिंग कंपनी है ये ना कंपनीज एक्ट के अंदर नहीं जन्म लेती हैं, ये बैंकिंग कंपनीज कंपनीज एक्ट के अंदर नहीं जन्म लेती है, कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग इनकॉर्पोरेट नहीं किया जाता है, बैंकिंग कंपनीज को इनकॉर्पोरेट किया जाता है according to banking regulation act. तो एक बात बताऊं, क्या बैंकिंग कंपनीज को लॉजिकली हम कंपनी बोलेंगे? द आंसर इज नहीं, नहीं बोलेंगे कंपनी। क्यों? क्योंकि ये जो बैंकिंग कंपनीज हैं, ये जो जितनी भी बैंकिंग कंपनीज है, एच डी एफ सी हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ये सारी कंपनीज ना कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग नहीं बनी है, ये बनी है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के अंदर, कंपनीज एक्ट के अंदर नहीं बनी है, इसीलिए इनको कायदे से हम कंपनी नहीं बोलते। तो क्या ये फर्स्ट वाले पॉइंट में कवर हो जाएंगी? नहीं मैम, फर्स्ट वाले पॉइंट में तो सिर्फ वो कंपनीज कवर होंगी जो कंपनीज एक्ट के अंदर बनी हुई हैं। तो बैंकिंग कंपनीज हो गई, वो फर्स्ट वाले पॉइंट में तो कवर होंगी नहीं, बट हम कंपनीज एक्ट उनके ऊपर भी एप्लीकेबल करते हैं। तो अलग से हमें डालना पड़ेगा कि companies act is applicable also to banking companies, अलग से बताना पड़ेगा ना। हाँ जी, यस, तो companies act is also applicable to banking companies. Similarly insurance company के लिए अलग से कानून बनाया हुआ है जिसका नाम है इंश्योरेंस एक्ट, IRDA act. तो इंश्योरेंस कंपनीज कंपनीज एक्ट के अंदर नहीं बनती हैं, वो इंश्योरेंस एक्ट के अंदर बनती हैं, तो वो फर्स्ट वाले पॉइंट में तो कवर होंगी नहीं, but companies act even insurance companies को भी एप्लीकेबल होता है, इसीलिए हमने अलग से इंक्लूड कर दिया कि कंपनीज एक्ट किसको किसको एप्लीकेबल होता है। पहले पॉइंट में तो आ जाएगा हर वो कंपनी, पहले पॉइंट में आ जाएगा हर वो कंपनी जो कंपनीज एक्ट के अंदर बनी हुई है, दूसरा पॉइंट में आ जाएगा इंश्योरेंस कंपनी, तीसरे पॉइंट में आ जाएगा बैंकिंग कंपनीज। उसके बाद अगर मैं बात करूं हर वो कंपनी जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट और सप्लाई करती है। जब मैं कोलकाता में ऑफिस में काम करती थी, वहां हम एक बहुत C E, C E S C Kolkata की, कोलकाता की one and only electricity generation and supply company थी, उस कंपनी का हम ऑडिट करते थे। तो ये जो कंपनी है ये, ये आ जाएगी ऐसी कंपनी जो बिजली बनाती है, हर स्टेट की अलग होती है ना, छत्तीसगढ़ की अलग है, छत्तीसगढ़ की अलग है, उड़ीसा की अलग है, वेस्ट बंगाल की अलग है, और तो हर स्टेट की ना अलग अलग कंपनी होती है जो उस स्टेट की बिजली बनाती है और बिजली सप्लाई करती है, प्रॉपर कंपनी होती है। देखना कभी आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी बिल आएगा ना, अगला इलेक्ट्रिसिटी बिल आएगा तो देखना टॉप में नाम लिखा होगा आपकी स्टेट की इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का। तो हर वो कंपनी जो इलेक्ट्रिसिटी बनाती है, जनरेट करती है और इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करती है। कल ही केबीसी में इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, ऐसी कौन सी कंपनी है, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी जनरेशन भी होती है, ट्रांसमिशन भी होती है, सप्लाई भी होती है, तो उसका आंसर था इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, तो केबीसी में नहीं जाते। आ, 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 क्या बोल रही थी मैं, ये बोल रही थी कि ऐसी कंपनीज जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है, सप्लाई करती है, उनके लिए अलग से कानून बनाया गया है, उस कानून का नाम है इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003। तो क्या ये इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज कंपनीज एक्ट के अंदर इनकॉर्पोरेट होती है? The answer is no. तो ये फर्स्ट पॉइंट के अंदर तो कवर होंगी नहीं, तो अलग से हमने बोल दिया कि companies act even electricity companies को भी एप्लीकेबल होगा। चौथा स्पेशल एक्ट, स्पेशल एक्ट यानी स्पेशल कंपनीज। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ क्या क्या आ जाएंगी, यहाँ आ जाएगी एसबीआई, एसबीआई एक स्पेशल कंपनी है जिसको बनाने के लिए एक अलग से एक्ट बनाया गया। मतलब ऐसा मजाक नहीं है, अलग से हमने कानून बनाया एसबीआई बनाने के लिए। एसबीआई बनाने के लिए प्रॉपर सिर्फ एसबीआई के लिए अलग से कानून बनाया एसबीआई एक्ट, उसके बाद एसबीआई बनाया, तो इसको हम लोग स्पेशल कंपनी बोलेंगे। एग्जाम्पल मैडम एलआईसी, एलआईसी जानते हो, life insurance corporation, LIC companies act के अंदर नहीं बनी हुई है, एलआईसी का अलग से कानून है, LIC act, LIC act, LIC बनाने के लिए अलग से कानून बनाया गया एलआईसी एक्ट, और उस कानून के अंदर एलआईसी बनी। तो ये स्पेशल, स्पेशल एक्ट के अंदर आ जाएंगी कि हमने इस बॉडी को बनाने के लिए स्पेशल एक्ट के अंदर इस बॉडी को बनाया। और एग्जांपल देती हूँ मैडम आपका आईसीएआई, आईसीएआई क्या कंपनी है? नहीं मैडम कंपनी नहीं है, आपकी आईसीएआई प्रॉपर जन्म दी गई बॉडी है, आपकी बॉडी को प्रॉपर जन्म दी गया है, दिया गया है। कैसे आपको पता है? आपके आईसीएआई को बनाने के लिए प्रॉपर कानून बना, उस कानून का नाम है CA act, CA act proper कानून बनाया गया, सीए एक्ट बनाया गया, उस एक्ट के अंतर, अंतर्गत आईसीएआई को जन्म दिया गया। सिमिलरली अगर मैं आईसीएसआई की बात करूं तो इसके लिए अलग से कानून बनाया गया CS act, CS act. अगर मैं सेबी की बात करूं, सेबी जानते हो, सेबी जानते हो, सेबी अपनी एक बॉडी है, securities and exchange board of India, जो स्टॉक मार्केट को रेगुलेट करती है। ये बॉडी बनाने के लिए एक प्रॉपर अलग से कानून बनाया गया था, सेबी एक्ट, अलग से स्पेशल, स्पेशल एक्ट बनाया गया सेबी एक्ट, और उस एक्ट के अंतर्गत सेबी को बनाया गया। तो ये जितनी भी बॉडीज हैं, ये जितनी भी आपको बॉडीज दिख रही है ना, ये कंपनीज नहीं है, ये कंपनीज नहीं है। क्यों? क्योंकि ये Companies Act के अंदर नहीं बनी हुई है, ये अपने स्पेशल एक्ट के अंदर बनी हुई है। तो क्या ये फर्स्ट पॉइंट के अंदर कवर हो जाएंगी? नहीं मैडम, फर्स्ट पॉइंट के अंदर तो कवर नहीं होंगी, लेकिन Companies Act तो इनको भी एप्लीकेबल होता है। क्या एसबीआई को Companies Act एप्लीकेबल नहीं होगा? होगा, भले ही एसबीआई कंपनी नहीं है, लेकिन फिर भी उसको Companies Act का पालन करना होगा, Companies Act उसको एप्लीकेबल होगा। इसलिए हम companies act even special act वाली कंपनीज को भी एप्लीकेबल करना चाहते हैं। तो हमने अलग से लिस्ट में दे दिया Companies Act is also applicable to any other company which is governed by any special act, any other company which is governed by special act. Lastly central government को खुली छूट दे दी, सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो किसी भी कंपनी को Companies Act के दायरे के अंदर ला सकती है नाम लिख करके। और बताऊं यहाँ अदर में ना फॉरेन कंपनी आ जाएंगी, फॉरेन कंपनी, फॉरेन कंपनी। एक बात बताओ, क्या एप्पल इंडिया में धंधा कर रही है? बिल्कुल कर रही है। क्या अमेजन इंडिया में धंधा कर रही है? बिल्कुल कर रही है। इंडिया में अमेजन नहीं चलता क्या? चलता है ना। एप्पल चल रहा है कि नहीं इंडिया में? लोग इंडिया में एप्पल के प्रोडक्ट खरीदते हैं कि नहीं खरीदते हैं? ये सारी फॉरेन कंपनीज। फेसबुक इंडिया में चल रहा है कि नहीं चल रहा है? ये इंडिया की कंपनी है क्या नहीं? बाहर की कंपनी है जो इंडिया में अभी धंधा कर रहे हैं। तो भैया भले माना आप बाहर की कंपनी हो, माना आप बाहर की कंपनी हो लेकिन इंडिया में भी तो धंधा कर रहे हो ना, अगर इंडिया में धंधा कर रहे हो तो इंडिया का कंपनीज एक्ट अप्लाई होगा कि नहीं होगा? होगा जी, बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा जी, बिल्कुल होगा। तो इसीलिए यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे दिया गया कि आप चाहो तो किसी भी बॉडी कॉर्पोरेट के ऊपर कंपनीज एक्ट को अप्लाई कर सकते हो। और सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्चुअल में नोटिफाई किया है कि हर फॉरेन कंपनी को इंडियन कंपनीज एक्ट का कंप्लायंस करना पड़ेगा। बट हाँ, ऑब्वियसली वो फॉरेन कंपनी है तो पूरा का पूरा कंपनीज एक्ट उनके ऊपर अप्लाई नहीं कर सकते। फॉरेन कंपनीज के ऊपर सिर्फ कुछ प्रोविजंस अप्लाई होते हैं कंपनीज एक्ट के। फॉरेन कंपनी के लिए अलग से एक चैप्टर बनाया गया है कि सिर्फ ये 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 प्रोविजन फॉरेन कंपनी को अप्लाई होंगे। हम इंडिया के सारे लॉ उनके ऊपर अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि वो इंडिया के नहीं है। बट हाँ, क्योंकि वो इंडिया में धंधा कर रही है तो थोड़े बहुत लॉ अप्लाई करेंगे जो उनके सिर्फ धंधा करने से रिलेटेड होगा। तो ये एप्लीकेबिलिटी समझ में आया, कंपनीज एक्ट किसको किसको एप्लीकेबल होता है? हर कंपनी को अप्लाई एप्लीकेबल होता है, इंश्योरेंस कंपनीज को होता है, बैंकिंग कंपनी को होता है, इलेक्ट्रिसिटी कंपनी को होता है, स्पेशल एक्ट वाली कंपनीज को होता है और एनी अदर बॉडी कॉर्पोरेट जिसको भी सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगी। इन सारी कंपनीज को कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल होता है, इन सारी बॉडीज को कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल होता है। अब एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहती हूँ, मैं बहुत कचरा करती हूँ ना पढ़ाते हुए, पूरा एकदम गोबर गोबर हो जाता है, फिर मेरे को साफ करना पड़ता है, बट ठीक है चलो। फिजिकल बोर्ड में तो ऐसे मिटाना पड़ता है, ऐसे बाइसेप्स का एक्सरसाइज हो जाता है, इसमें ठीक है। ठीक है, अब अब एक छोटी सी बात है, आपको मैं एक बात बताऊं, जैसे बैंकिंग कंपनी का मैंने बताया, बैंकिंग कंपनी के लिए अलग से कानून बना हुआ है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट। तो क्या बैंकिंग कंपनी को इस कानून का कंप्लायंस करना पड़ता है? हाँ, बैंकिंग कंपनीज को बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट का कंप्लायंस करना होता है। क्या उनको कंपनीज एक्ट का भी कंप्लायंस करना होता है? The answer is yes. अभी तो मैंने बताया कि companies act is also applicable to banking companies, companies act is also applicable to banking companies. तो क्या बैंकिंग कंपनीज को इसका भी कानून का कंप्लायंस करना पड़ता है? इसका भी कंप्लायंस करना पड़ता है। सवाल ये उठता है अगर दोनों में झगड़ा हो जाएगा तो बेचारा बैंकिंग कंपनी किसकी बात सुनेगा? जैसे एग्जाम्पल मैं बात करती हूँ, छोटा सा बच्चा है, इसकी माँ है और इसका बाप है। क्या इस छोटे से बच्चे को कायदे से अपनी माँ की भी सुननी चाहिए और अपने पापा की भी सुननी चाहिए? The answer is yes. अगर माँ और पापा के बीच में झगड़ा हो गया, माँ बोल रही है अभी के अभी जा मेरे लिए बाजार से सब्जी लेके आ, पापा ने बोला नहीं जाएगा बाजार, तू जा मेरा चेक डिपॉजिट करके आ। आप बेचारे दुविधा में आ जाओगे, किसकी सुने, मम्मी की सुने कि पापा की सुने, किसकी सुने भैया? दोनों को ही हमें तो कंप्लाई करना है, हमें तो मम्मी की भी बात सुननी है, हमें तो पापा की भी बात सुननी है। दोनों के बीच में झगड़ा हो गया, नहीं ये अभी बाजार जाएगा, नहीं अभी बैंक जाएगा, नहीं अभी बाजार जाएगा, नहीं अभी बैंक जाएगा। किसकी सुनोगे आप? किसकी सुनोगे? किसी एक को सु-, सुनना पड़ेगा जो भी सुपीरियर होगा। अगर आपके घर में मम्मी की चलती होगी तो आप मम्मी की सुनोगे, अगर आपके घर में पापा की चलती होगी तो आप पापा की सुनोगे। ये जो कानून है ना, अगर झगड़ा हो गया, ये जो बेचारा बैंकिंग कंपनी एक्ट है ये बच्चा है, इसके दो पेरेंट है, इसका पेरेंट बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट भी है, इसका पेरेंट कंपनीज एक्ट भी है। अब दोनों की बात सुन रहा है, अगर दोनों अलग-अलग चीजें बोलने लग गए तो दोनों के बीच में झगड़ा हो गया तो बेचारा बैंकिंग कंपनी किसकी सुनेगा? तो आंसर is, क्योंकि कंपनीज एक्ट एक जनरल लॉ है सारी तरह की कंपनीज के लिए, But banking regulation act specially सिर्फ बैंक्स के लिए बनाया गया है, इसीलिए हमेशा अगर दोनों के बीच में झगड़ा होता है ना तो उस केस में आप कंपनीज एक्ट को फॉलो नहीं करोगे, उस केस में आप बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट को फॉलो करोगे। लॉजिक समझ में आया क्यों? लॉजिक समझ में आया क्या क्यों? क्या आपको लॉजिक समझ में आया क्यों? क्योंकि बैंकिंग कंपनी के लिए स्पेसिफिकली बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट बनाया हुआ है। तो वैसे तो ये जो कंपनी है बैंकिंग कंपनी, ये दोनों कानून को फॉलो करेगी, बट जब झगड़ा हो जाएगा ना दोनों के बीच में, झगड़ा यानी कि इनकंसिस्टेंसी, लॉ की लैंग्वेज में बोला जाता है उसको इनकंसिस्टेंसी, यानी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट कुछ और बोल रहा है, कंपनीज एक्ट कुछ और बोल रहा है, तो उस केस में आप किसकी बात सुनोगे? बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट की बात सुनोगे। उस केस में आप कंपनीज एक्ट को फॉलो नहीं करोगे तो चल जाएगा। बात समझ में आई? यही वाली बात है। जैसे बैंकिंग कंपनी वाली पढ़ो कि वैसे तो बैंकिंग कंपनीज को कंपनीज एक्ट अप्लाई होता है, लेकिन अगर कभी companies act banking regulation act से इनकंसिस्टेंट हो जाता है तो उस केस में कंपनीज एक्ट अप्लाई नहीं होगा, उस केस में बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट अप्लाई होगा। समझ में आया? तो यहाँ पर आपको एक बात लिखी हुई है, क्या? बैंकिंग कंपनीज, वैसे तो हम पढ़ रहे हैं एप्लीकेबिलिटी, क्या कंपनीज एक्ट बैंकिंग कंपनीज को अप्लाई होगा? The answer is yes, लेकिन except where the provision of the said act are inconsistent. Except, except मतलब इस सिचुएशन में नहीं अप्लाई होगा। कब? जब ये जो एक्ट है, दिस एक्ट, दिस एक्ट यानी companies act, companies act is inconsistent with banking regulation act. मतलब अगर कंपनीज एक्ट और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के बीच में झगड़ा हो गया, दोनों अलग अलग बातें बोल रहे हैं, तो हम किसकी बात सुनेंगे? हम किसकी बात सुनेंगे? उस केस में हम बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट की बात सुनेंगे, उस केस में कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल नहीं होगा। तो वैसे तो companies act is applicable to banking companies except, except, except when companies act is inconsistent with banking regulation act. समझ में आया क्या? ये वाला पॉइंट समझ में आया क्या? नहीं समझ में आएगा तो दोबारा समझाऊंगी, जल्दी से बता दो समझ में आया कि नहीं, जल्दी से बता दो समझ में आया कि नहीं, जल्दी से बता दो समझ में आया कि नहीं। यस आया, ग्रेट। ठीक है, तो जिस तरह से अपन ने बैंकिंग कंपनी का पढ़ा उसी तरह से बाकी सारी कंपनीज का भी है। सिंस इंश्योरेंस कंपनी के लिए भी अलग से एक एक्ट है, इंश्योरेंस एक्ट और आईआरडीए एक्ट, और कंपनीज एक्ट भी है। तो वैसे तो कंपनीज एक्ट अप्लाई होगा, लेकिन अगर कभी कंपनीज एक्ट इंश्योरेंस एक्ट से इनकंसिस्टेंट हुआ तो उस केस में कंपनीज एक्ट अप्लाई नहीं होगा, उस केस में इंश्योरेंस एक्ट अप्लाई होगा। तो वैसे तो इंश्योरेंस कंपनीज को कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल है, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट अगर कंपनीज एक्ट जो है वो इनकंसिस्टेंट हो गया विद इंश्योरेंस एक्ट या IRDA act. Same is with the electricity company कि वैसे तो इलेक्ट्रिसिटी कंपनी को कंपनीज एक्ट अप्लाई होगा except where, except where companies act is inconsistent with the electricity act. तो ये बात थी सेम बात तीनों में। इसी के साथ अपना एप्लीकेबिलिटी होता है कंप्लीट कि कंपनीज एक्ट किसको किसको एप्लीकेबल होगा।
एक मिनट में रिवाइज करो मेरे साथ, अपने घर में चिल्लाना। कंपनीज एक्ट किसको किसको एप्लीकेबल होगा? हर कंपनी को जो कंपनीज एक्ट के अंदर बनी हुई है, हर इंश्योरेंस कंपनी को, हर बैंकिंग कंपनी को, हर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन और सप्लाई कंपनी को, हर स्पेशल एक्ट वाली कंपनी को, और कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा। लेकिन मैडम अगर इंश्योरेंस और कंपनीज एक्ट इंश्योरेंस एक्ट से इनकंसिस्टेंट हुआ, उस केस में वो अप्लाई नहीं होगा इंश्योरेंस कंपनी को। अगर companies act banking regulation act से इनकंसिस्टेंट हुआ, उस केस में वो अप्लाई नहीं होगा बैंकिंग कंपनीज को। और अगर कंपनीज एक्ट इलेक्ट्रिसिटी एक्ट से इनकंसिस्टेंट हुआ, उस केस में वो अप्लाई नहीं होगा इलेक्ट्रिसिटी कंपनी को। इसी के साथ अपना एप्लीकेबिलिटी होता है complete applicability of the companies act 2013। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? अब देखो नेक्स्ट टॉपिक है आपका फीचर्स ऑफ कंपनी। बहुत ही लड्डू चैप्टर है और ये आपने अपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ बीएससी में भी पढ़ा होगा, features of companies, features of LLP, features of partnership. तो फीचर्स क्या है कंपनी के, बेसिक तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। सबसे पहला सेपरेट लीगल एंटिटी, यानी कंपनी अपने मेंबर से सेपरेट होती है, कंपनी का एग्जिस्टेंस उसके मेंबर के एग्जिस्टेंस से सेपरेट होता है। परपेचुअल सक्सेशन, यानी कि मेंबर में come and go but the company goes on forever, member के आने जाने से कंपनी के एग्जिस्टेंस में फर्क नहीं पड़ता है। डिटेल में डिस्कस करेंगे limited liability, artificial jurisdiction person, एक एक करके सारे पॉइंट्स को डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखो ये चारों पॉइंट्स को बहुत डिटेल में डिस्कस किया गया है, separate legal entity, perpetual succession, limited liability, artificial legal person और कॉमन सील। ठीक है, तो सबसे पहले आ जाओ, सबसे पहला हमारा प्रॉपर्टी है कंपनी का कि कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। यानी कि जैसे याद करो पार्टनरशिप के केस में मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर राजू, श्याम और बाबू राव मिलकर के एक पार्टनरशिप फर्म बना रहे हैं तो उस केस में वो पार्टनरशिप फर्म कुछ नहीं है। क्या उस पार्टनरशिप फर्म का नाम है हेरा फेरी? तो क्या पार्टनरशिप फर्म का अपने आप में कोई अस्तित्व है? नहीं। Partnership is not a separate legal person, partnership is nothing but a relationship between these three people. Raju, Shyam और बाबूराव को ही आ, साथ में टुगेदर पार्टनरशिप बोला जा रहा है, इनके बीच का जो रिलेशन है। पार्टनरशिप का अपने आप में कोई लीगल एग्जिस्टेंस नहीं होता है। हेरा फेरी कोई दूसरी इंसान नहीं है, कुछ नहीं, इन तीनों को मिला करके हेरा फेरी बोला जा रहा है। बट कंपनी के केस में ऐसा नहीं होता है। अगर मुकेश भैया ने आरआईएल बनाई रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, तो अच्छा एक बात बताओ, बनाई तो धीरूभाई अंबानी ने थी, धीरूभाई अंबानी ने, ठीक है, तो क्या धीरूभाई अंबानी और रिलायंस सेम है? नहीं, अगर ऐसा होता ना तो धीरूभाई के मरते ही रिलायंस मर जाती, क्योंकि वो अलग अलग इंसान है ना। एक इंसान होता तो धीरूभाई मरे तो रिलायंस भी बंद हो जाती है। ऐसा हुआ क्या? नहीं हुआ ना। धीरूभाई तो गए, उनका बेटा आ गया, तो रिलायंस जिंदा है कि नहीं है? रिलायंस तो जिंदा है, अभी मुकेश अंबानी चला रहा है। तो the thing is, the thing is Mukesh Ambani और रिलायंस एक ही इंसान है क्या? नहीं, रिलायंस का एग्जिस्टेंस उसके मेंबर के एग्जिस्टेंस से सेपरेट होता है, उसके मेंबर के एग्जिस्टेंस से सेपरेट होता है, उसको बोलते हैं सेपरेट लीगल एंटिटी। क्या लॉ के नज़रों में रिलायंस एक लीगल पर्सन है? यस। क्या वो अपने नाम पे केस, केस फाइल कर सकता है? यस, सब कुछ कर सकता है, बस वो सांस नहीं ले सकता, खाना नहीं खा सकता, बोल नहीं सकता, हाथ नहीं है तो साइन नहीं कर सकता, अदरवाइज कंपनी सब कुछ कर सकता है। कंपनी एक समझ लो एक, एक आर्टिफिशियल पर्सन बन गया तो वो अपने नाम पे प्रॉपर्टी भी खरीद सकता है, अपने नाम पे कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकता है। क्या company is competent to contract? The answer is yes. Company, company अपने नाम पे कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकता है, अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकता है, अपने नाम पे केस फाइल कर सकता है। ठीक है, ये सारे फीचर्स होते हैं कंपनी के। अब बुक में आ जाते हैं what is separate legal entity. ये एक डिस्टिंक्टिव फीचर है कंपनी का, यहाँ से पढ़ो इन अदर वर्ड से, ठीक है, ऊपर बकवास लिखा हुआ है। In other words when a company is registered, जैसे ही आप एक कंपनी को जन्म दे देते हो, इनकॉर्पोरेट कर देते हो, रजिस्टर कर देते हो गवर्नमेंट के पास, it is, it is close with legal personality, मतलब उसकी एक लीगल पर्सनैलिटी बन जाती है, मतलब लॉ की नजरों में वो एक सेपरेट लीगल पर्सन बन जाता है और उसके ऑलमोस्ट सेम पावर होते हैं जैसे एक नॉर्मल इंसान के होते हैं। जैसे मैं अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती हूँ, वैसे ही कंपनी भी अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती है। जैसे मैं केस कर सकती हूँ वैसे कंपनी भी केस कर सकती है। जैसे मैं, जैसे मैं कॉन्ट्रैक्ट कर सकती हूँ वैसे कंपनी भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है। तो कंपनी के almost same rights and power आ जाते हैं just like a normal human being. But company का जो एग्जिस्टेंस होता है it's distinct and separate from its member, यानी कि कंपनी एक अलग इंसान है और उसके मेंबर एक अलग इंसान है। जैसे कि मैंने बोला मुकेश अंबानी और रिलायंस इंडस्ट्रीज एक नहीं है, अलग अलग, दो जिस्म, दो जिस्म एक जान नहीं है, अलग अलग इंसान है। तो इसलिए कंपनी का जो एग्जिस्टेंस है वो उनके मेंबर के एग्जिस्टेंस से अलग होता है। क्या कंपनी प्रॉपर्टी ओन कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है, सौ टका कर सकती है। क्या कंपनी अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती है? हाँ जी खरीद सकती है। क्या कंपनी अपने नाम पे बैंक का खाता खुलवा सकती है? बिल्कुल खुलवा सकती है। कंपनी के नाम पे बैंक खाता खोल सकते हैं? यस। क्या कंपनी अपने नाम पे लोन ले सकती है? आंसर इज यस, ले सकती है। लोन लेना एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। क्या कंपनी अपने नाम पे लोन ले सकती है? यस। क्या कंपनी अपने नाम पे कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है? सब कर सकती है भैया, सब कर सकती है। क्यों? क्योंकि कंपनी एक सेपरेट लीगल पर्सन है। समझ में आया? हाँ मैडम समझ में आ गया। अब कंपनी एक ऐसी पर्सन है, क्या कंपनी एक पर्सन है? हाँ जी कंपनी एक पर्सन है, आर्टिफिशियल लीगल पर्सन है। तो क्या वो अपने मेंबर से सेम है? नहीं भैया, कंपनी एक ऐसी पर्सन है which is different from its subscriber to memorandum. Subscriber to memorandum क्या होता है ये मैं डिटेल्स में जब मेमोरेंडम वाला टॉपिक पढ़ाऊंगी तब समझाऊंगी, अभी के लिए इतना समझ लो। सब्सक्राइबर टू मेमोरेंडम यानी मेंबर्स की बात हो रही है। अभी के लिए इतना समझ लो कि सब्सक्राइबर टू मेमोरेंडम यानी कि मेंबर्स की बात हो रही है, मेंबर्स।
यानी शेयर होल्डर्स ऑफ कंपनी, जो शेयर खरीद के रखे हैं कंपनी के मेंबर्स, कंपनी के ओनर्स की बात हो रही है, ठीक है। तो अभी के लिए इतना समझ लो कि कंपनी क्या सेम है, अलग अलग है। अभी तो बताया ना मुकेश अंबानी और रिलायंस अलग अलग है, तो क्या कंपनी और मेंबर सेम है? नहीं, वो दोनों डिफरेंट है, एक दूसरे से अलग अलग पर्सन है। Its personality is different and separate from those who compose it. Those who compose it मतलब जिन लोगों ने कंपनी बनाई वो अलग है और कंपनी एक अलग पर्सन है। माँ बाप ने बच्चे को पैदा किया तो बच्चा क्या सेम है? नहीं, बच्चा अपने आप में एक अलग इंसान बन गया ना। माँ बाप अगर मर जाते तो बच्चा भी मर जाएगा क्या? नहीं, बच्चा तो जिंदा रहेगा ना, क्योंकि बच्चा एक अलग इंसान बन चुका है। वही वाली बात है, समझ में आई? ठीक है। अब क्या हर कंपनी कॉन्ट्रैक्ट, सॉरी एक बात बताओ, एक बात बताओ मेरे को, अच्छा आ, मैं ना एक बेसिक बात आपको बताना चाहती हूँ, मेरे दिमाग में आई है, तो ये वाला टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक बताने से पहले मैं आपको एक बेसिक बात बताना चाहती हूँ। और वो बेसिक बात ये है कि कंपनी जो होती है ना, जैसे कि कंपनी है R I L, R I L क्या है आपकी? रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ठीक है, ये आपकी कंपनी है। अब मान के चलो कि मुकेश अंबानी ने पैसा लगाया कंपनी में, क्या लगाया? कैपिटल लगाया, पैसा, पूंजी, पूंजी लगाई। तो जब हम कंपनी में पैसा लगाते हैं ना, तो हम कैसे पैसा लगाते हैं? कंपनी के शेयर खरीद के पैसा लगाते हैं, ठीक है। तो हमें बोला जाता है शेयर होल्डर, हमें बोला जाता है शेयर होल्डर या फिर मेंबर बोला जाता है कंपनी का, कि हम कंपनी के क्या हैं, कंपनी के मेंबर हैं। तो आपको कंपनी का शेयर होल्डर बोला जाता है, कंपनी का मेंबर बोला जाता है, या फिर कंपनी का ओनर बोला जाता है। ओनर बोल लो, मेंबर बोल लो, शेयर होल्डर बोल लो, एक ही बात है। मतलब आप कंपनी के ओनर हो, आपने कंपनी में पूंजी लगाई हुई है, कैपिटल लगाया हुआ है, कैसे? शेयर खरीद के। आप शेयर खरीद के बदले में पैसा लगा देते हो तो उसको बोलते हैं आपने कंपनी के कैपिटल में इन्वेस्ट किया है, ठीक है। तो कंपनीज फॉर्म, कंपनी में क्या होता है, अब जैसे रिलायंस एक लिस्टेड कंपनी है, अगर मैं रिलायंस की बात करूं तो रिलायंस एक लिस्टेड कंपनी है। लिस्टेड कंपनी यानी कि कोई भी, कोई भी इस कंपनी का शेयर खरीद सकता है, कोई भी। आज मेरे पास भी दो शेयर है रिलायंस के, तो क्या मैं रिलायंस की शेयर होल्डर हूँ? क्या मैं रिलायंस की शेयर होल्डर हूँ? क्या मैं रिलायंस की ओनर हूँ? The answer is yes. भले ही zero point zero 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 one percent के लिए हूँ, मतलब इतना भी नहीं है, ये zero point zero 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 one percent होगा, एकदम नेग्लिजिबल। नेग्लिजिबल मतलब ये दो शेयर क्या है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है कंपनी के पूरे कैपिटल के सामने। तो परसेंट वाइज देखिए तो मेरा परसेंट होल्डिंग तो ज़्यादा नहीं है, बट क्योंकि मैं नाम की शेयर होल्डर हूँ, क्या मैं नाम की ओनर हूँ? The answer is yes, क्योंकि मैंने रिलायंस की शेयर खरीद के रख के रखे है। क्या आप किसी भी लिस्टेड कंपनी का शेयर खरीद सकते हो? बिल्कुल खरीद सकते हो।
तो क्या आप ओनर हो? The answer is yes. अब कंपनी के केस में क्या होता है ना, इतने सारे ओनर्स होते हैं, जैसे रिलायंस के ओनर, माना कि मुकेश अंबानी के पास समझ लो 60 से 70% शेयर्स होंगे। कंपनीज रिलायंस, रिलायंस का मेजर शेयर होल्डिंग मुकेश अंबानी और अंबानी फैमिली के पास है, यानी प्रमोटर ग्रुप के पास है। प्रमोटर पूरी मुकेश अंबानी की फैमिली मिला के अगर मैं प्रमोटर होल्डिंग बोलूं तो प्रमोटर होल्डिंग ज्यादा से ज्यादा 60-70% है, मतलब बचा कुचा जो 30-40% है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है पब्लिक में, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में, तो बचा कुचा पब्लिक में डिस्ट्रीब्यूटेड है बचा कुचा शेयर्स। तो इतने सारे शेयर होल्डर्स है कंपनी के। अब अगर मैं रिलायंस की बात करूँ ना, एक एक शेयर ऐसे कितने सारे लोग होंगे। रिटेल शेयर होल्डर ना छोटा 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 अमाउंट शेयर लेते हैं, जैसे मेरे जैसे लोगों को रिटेल शेयर होल्डर बोलेंगे, जो थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट करते हैं कंपनीज में, ठीक है, कंपनीज के शेयर में। तो क्या ऐसे बहुत लाखों शेयर होल्डर्स नहीं होंगे? आपको नहीं लगता कि रिलायंस में लैक्स ऑफ शेयर होल्डर्स होंगे, लैक्स ऑफ शेयर होल्डर्स होंगे जिन्होंने रिलायंस के शेयर में पैसा लगा करके रखा होगा, जो रिलायंस के शेयर होल्डर होंगे यानी कि ओनर होंगे। क्या तो पूरे लाख के लाख कंपनी को डे टू डे मैनेज कर सकते हैं, डेली डेली का डेली मैनेज कर सकते हैं? The answer is no ma'am, possible ही नहीं है। ये lakh people all over India, even outside India distributed है। मैं यहाँ बैठी हुई हूँ, मैं भी रिलायंस का शेयर खरीद के रखी हूँ, तो मैं भी क्या रिलायंस की शेयर होल्डर हूँ, ओनर हूँ? यस यस, ऑल नाम की, नाम की, ठीक है, तो शेयर होल्डर तो हूँ, हाँ मैडम शेयर होल्डर तो हूँ। तो उस केस में क्या नॉर्मली एक अगर सोल प्रोप्राइटरशिप की बात करें, मेरा एक छोटा सा टी स्टॉल है, मेरा एक छोटा सा टी स्टॉल है, तो मैं इस टी स्टॉल की ओनर हूँ, मैं सोल प्रोप्राइटरशिप में बिजनेस कर रही हूँ, तो मैं ही ओनर हूँ और मैं ही मैनेजमेंट देखती हूँ। तो नॉर्मल सोल प्रोप्राइटरशिप में, पार्टनरशिप में क्या होता है, जो ओनर्स होते हैं वही मैनेजमेंट करते हैं, बट ऐसा कंपनी के केस में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, तो खुद से तो वो चला नहीं सकती कंपनी को। खुद से कंपनी कैसे, कंपनी का दिमाग है क्या नहीं, कंपनी का आर्टिफिशियल पर्सन है, उसको चलाने के लिए उसके पीछे कोई इंसान खड़ा हुआ होना चाहिए कंपनी के पीछे। The answer is yes. एकदम ध्यान से समझना, बहुत प्रैक्टिकल बातें मैं आपको बता रही हूँ, इतना डिटेल में कोई नहीं समझाता है, ठीक है, प्रैक्टिकल बातें मैं आपको बता रही हूँ। तो, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के शेयर होल्डर्स तो ऑल ओवर इंडिया बिखरे हुए हैं। क्या शेयर होल्डर्स डेली का डेली मैनेज कर सकते हैं? क्या मैं डेली का डेली रिलायंस जाऊंगी मैनेज करने के लिए? Answer is no. इसीलिए ये जो कंपनीज होती है ना, उसको मैनेज करने के लिए शेयर होल्डर्स मैनेज नहीं करते हैं, day to day affairs manage करने के लिए कुछ एजेंट्स को अपॉइंट किया जाता है और उनको हम बोलते हैं डायरेक्टर्स। उनको हम बोलते हैं क्या, डायरेक्टर्स। तो जिन लोगों को अपॉइंट किया जाता है कंपनी को चलाने के लिए, कंपनी का डे टू डे एक्टिविटीज करने के लिए, कंपनी के अफेयर्स मैनेज करने के लिए, उन लोगों को बोला जाता है डायरेक्टर्स। डायरेक्टर्स यूजुअली ये कंपनी के रिलेटेड लोग ही होते हैं जो कंपनी को मैनेज करते हैं। जो मेजर शेयर होल्डर्स होते हैं वही लोग अपॉइंट करते हैं कि हमारे कंपनी के डायरेक्टर्स कौन-कौन होंगे, यानी कंपनी को मैनेज कौन-कौन करेगा। अब जैसे रिलायंस की बात करें तो मुकेश अंबानी चेयरमैन भी है, मैनेजिंग डायरेक्टर भी है, नीता अंबानी भी डायरेक्टर है, ठीक है। तो ये लोग, बहुत सारे लोग डायरेक्टर है। तो अगर मुकेश अंबानी की बात करें तो वो रिलायंस का डायरेक्टर भी है और वो रिलायंस का शेयर होल्डर भी है। ऐसे हो सकता है, हाँ, बट वो डायरेक्टर की कैपेसिटी में कंपनी को मैनेज करता है, शेयर होल्डर की कैपेसिटी में कंपनी को ओन करता है। तो कंपनी के केस में ओनरशिप और मैनेजमेंट अलग-अलग होता है, ओनरशिप अलग होती है, मैनेजमेंट अलग होता है। जो ओनर्स होते हैं उनको शेयर होल्डर्स बोला जाता है और जो कंपनी को मैनेज करते हैं उनको डायरेक्टर्स बोला जाता है, डायरेक्टर्स बोला जाता है। ये वाली बात समझ में आई अच्छी तरीके से, आनी चाहिए, ठीक है। तो अब एक बात बताओ, मान के चलो ये है मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी क्या शेयर होल्डर है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का? The answer is yes, Mukesh Ambani is the share holder. तो क्या मुकेश अंबानी एक अलग इंसान है? बिल्कुल। भले मुकेश अंबानी रिलायंस का शेयर होल्डर भी है, डायरेक्टर भी है, फिर भी मुकेश अंबानी एक अलग इंसान है, रिलायंस इंडस्ट्रीज एक अलग इंसान है। तो जब दो अलग अलग इंसान है तो क्या वो एक दूसरे से कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं? Obviously yes. याद करो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में अपन ने पढ़ा था कि कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कम से कम दो इंसान होने चाहिए। क्या मैं अपने आप से कॉन्ट्रैक्ट कर सकती हूँ? नहीं। क्या मैं श्रेया से कॉन्ट्रैक्ट कर सकती हूँ? Answer is yes. मतलब कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कम से कम दो इंसान होने चाहिए, कम से कम दो इंसान होने चाहिए। तो यहाँ मुकेश अंबानी अलग इंसान है, यस। रिलायंस इंडस्ट्रीज अलग इंसान है, यस। क्या मुकेश अंबानी रिलायंस से कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है? बिल्कुल, आंसर is yes. क्या ओनर्स लोन नहीं देते हैं कंपनी को? बिल्कुल देते हैं। तो अगर मुकेश अंबानी मान के चलो लोन देता है कंपनी को या कोई भी ट्रांजैक्शन करता है, तो क्या मुकेश अंबानी रिलायंस के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है? Obviously yes. Why? Because Mukesh Ambani is a separate person and Reliance Industries Limited is a separate person. यही वाली बात लिखी हुई है यहाँ पर पॉइंट नंबर बी में, क्या कि इवन जो मेंबर है, जो शेयर होल्डर है, मेंबर यानी शेयर होल्डर, वो भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है अपनी कंपनी के साथ, क्योंकि कंपनी जो है वो सेपरेट लीगल एंटिटी है। जो कंपनी है वो एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, इसीलिए मेंबर्स अलग है। तो मेंबर्स इवन कंपनी के साथ भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। एक्वायर राइट अगेंस्ट इट और incur liability to it. For the debt of a company only creditor can sue it and members. मतलब एक एग्जांपल दे रही हूँ मैं आपको, ये है Reliance Industries Limited. Reliance Industries Limited ने एसबीआई से लोन ले लिया, तो रिलायंस ने एसबीआई से लोन ले लिया, तो लोन किसने लिया है? रिलायंस ने। अब ये बेचारा मुकेश अंबानी शांति से बैठा हुआ है यहाँ, क्या एसबीआई डायरेक्टली मुकेश अंबानी के अगेंस्ट केस कर सकती है? The answer is no. SBI Mukesh Ambani के अगेंस्ट केस नहीं कर सकती, क्योंकि लोन मुकेश अंबानी ने नहीं लिया है। लोन किसने लिया है? लोन रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने लिया है, और रिलायंस इंडस्ट्रीज एक अलग इंसान है, मुकेश अंबानी एक अलग इंसान है। इसलिए जो क्रेडिटर है, क्रेडिटर यानी जिसको रिलायंस के ऊपर लाइबिलिटी है, अरे पैसा देना है, पैसा देना है, तो हमें किसको पैसा देना है? एसबीआई को। तो एसबीआई हमारा क्या बन गया? क्रेडिटर। तो क्रेडिटर जो है, अगर कंपनी ने लोन लिया है तो क्रेडिटर सिर्फ कंपनी के अगेंस्ट केस कर सकता है, मेंबर के अगेंस्ट नहीं।
अच्छा, अगर मैंने बैंक से 100 करोड़ का लोन ले लिया तो बैंक आके क्या श्रेया के अगेंस्ट केस कर सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि मैं एक अलग इंसान हूँ, श्रेया एक अलग इंसान है। अगर मैंने लोन लिया है, मैं पे नहीं कर रही हूँ, तो बैंक मेरे अगेंस्ट केस करे, श्रेया के अगेंस्ट कैसे केस कर सकती है? वही वाली बात हो गई कि रिलायंस एक अलग इंसान है, मुकेश अंबानी एक अलग इंसान है। मुकेश रिलायंस ने लोन लिया है तो क्रेडिटर सिर्फ रिलायंस के अगेंस्ट केस कर सकते हैं, मुकेश अंबानी के अगेंस्ट केस नहीं कर सकते। वही वाली बात लिखी हुई है यहाँ क्या कि for the debts of the company, अगर कंपनी ने डेट लिया है, डेट यानी उधार, for the debts of the company only its creditor can sue it, creditors can sue it, it यानी company, creditors can sue only company and not the member, वो मेंबर को स्यू नहीं कर सकते। वही वाली बात अब बार बार लिखी हुई है कि thus company is capable of owning, enjoying, disposing of property in its own name. क्या कंपनी अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती है? यस। क्या the company became the owner of the capital and the asset. अच्छा, जो कंपनी की प्रॉपर्टीज होती है वो कंपनी की होती है, शेयर होल्डर्स का कंपनी की प्रॉपर्टी में कोई अधिकार नहीं होता है। Example madam, example Reliance Industries Limited same. अब कंपनी के केस में मैं पूरा रिलायंस का एग्जाम्पल लेने वाली हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। अब जैसे ये रिलायंस है, रिलायंस के बहुत सारे शोरूम्स हैं, जैसे रिलायंस का मान के चलो रिलायंस ट्रेंड्स का शोरूम है, मॉल गए हो रिलायंस ट्रेंड्स का, रिलायंस ट्रेंड्स का शोरूम है मान के चलो ट्रेंड्स, रिलायंस ट्रेंड्स का शोरूम है। ये जो रिलायंस ट्रेंड्स का शोरूम है ये असेट है, बिल्कुल असेट है। किसकी प्रॉपर्टी है ये? मुकेश अंबानी की प्रॉपर्टी है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज की प्रॉपर्टी है? मैडम मैडम मैडम, ये जो रिलायंस ट्रेंड्स का शोरूम है ना, ये जो प्रॉपर्टी है ना, ये रिलायंस की प्रॉपर्टी है। मुकेश अंबानी का डायरेक्टली कोई अधिकार नहीं है इस प्रॉपर्टी में। इस प्रॉपर्टी में मुकेश अंबानी का डायरेक्टली कोई अधिकार नहीं है। ये जो प्रॉपर्टी है ये रिलायंस इंडस्ट्रीज की प्रॉपर्टी यानी कंपनी की प्रॉपर्टी है। यानी कि मेंबर अलग होता है, कंपनी अलग होती है। अभी तक ये बात दिल दिमाग सब जगह बैठ जानी चाहिए कि मेंबर अलग होता है, कंपनी का कंपनी अलग होती है। मेंबर्स का कंपनी की प्रॉपर्टी में कोई अधिकार नहीं होता है। मेंबर्स ऐसा नहीं बोल सकते, मुकेश अंबानी ऐसा नहीं बोल सकता कि ये ट्रेंड्स का शोरूम मेरा है। नहीं, ये ट्रेंड्स का शोरूम रिलायंस का है, ये ट्रेंड्स का शोरूम रिलायंस का है। It is not the property of Mukesh Ambani. और इसीलिए अगर आपकी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, क्या आप उस प्रॉपर्टी का अपने नाम पे इंश्योरेंस ले सकते हो? नहीं ले सकते। अगर मेरी कोई एक्टिवा है, मेरी गाड़ी है, तो उस एक्टिवा का मैं अपने नाम पे इंश्योरेंस ले सकती हूँ? यस। मेरी फ्रेंड की एक्टिवा है, मेरी एक्टिवा नहीं है, क्या मेरी फ्रेंड की एक्टिवा का इंश्योरेंस मैं अपने नाम पे ले सकती हूँ? नहीं ले सकती। अच्छा, अगर मैंने मान के चलो अपनी फ्रेंड की एक्टिवा का झूठे पेपर दिखा के अपने नाम पे इंश्योरेंस ले भी लिया, तो क्या अगर मेरी फ्रेंड की एक्टिवा का एक्सीडेंट हो जाएगा तो क्या मेरे को पैसे मिलेंगे? नहीं मिलेंगे ना इंश्योरेंस कंपनी से। क्यों? क्योंकि वो मेरी एक्टिवा नहीं है, मैं उसका इंश्योरेंस अपने नाम पे नहीं ले सकती। वैसे ही अगर मेंबर्स की बात करें तो क्या ये जो कंपनी की प्रॉपर्टी है ये मेंबर्स की है? नहीं। अगर ये मेंबर्स की प्रॉपर्टी ही नहीं है तो क्या मेंबर्स इसका इंश्योरेंस अपने नाम पे ले सकते हैं? नहीं। और अगर ले भी लिया ना तो भी उनको इंश्योरेंस कंपनी से एक पैसा नहीं मिलने वाला है, क्योंकि वो उनकी प्रॉपर्टी नहीं है, रेदर वो रिलायंस की प्रॉपर्टी है। समझ में आया? तो इसी के साथ एक लास्ट वाला पॉइंट करते हैं। क्या पॉइंट की जो प्रॉपर्टी होती है कंपनी की वो कंपनी की ही होती है। तो कंपनी जो भी असेट एक्वायर करता है, the company became the owner of such capital and asset, यानी कंपनी अपने असेट्स का ओनर होता है। Share holders are not the private और joint owner of company's property. Share holders का कंपनी की प्रॉपर्टी में कोई अधिकार नहीं होता है। Share holders are not the owner of company's property. But हाँ, और एक और बात लिखी हुई है, अ मेंबर यानी share holder does not even have insurable interest in the property of company, यानी मेंबर का इवन इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं होता है, यानी कि वो कंपनी की प्रॉपर्टी का अपने नाम पे इंश्योरेंस भी नहीं ले सकते। उस केस में इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम नहीं देगी। और ये कौन से केस में हुआ था? मकौरा वर्सेस नॉर्दर्न इंश्योरेंस कंपनी एक केस हुआ था। अच्छा ये देखो, केस क्या कंपनी के अगेंस्ट हुआ है? हाँ, मकौरा एक इंसान है और केस किसके अगेंस्ट हुआ है? नेचुरल पर्सन के नहीं अगेंस्ट नहीं हुआ है, कंपनी के अगेंस्ट केस हुआ है। कंपनी का नाम है नॉर्दर्न अश्योरेंस कंपनी लिमिटेड। तो क्या एक कंपनी के अगेंस्ट केस हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है कंपनी के अगेंस्ट केस। बात समझ रहे हो? तो क्या मेंबर अपने नाम पे इंश्योरेंस ले सकता है कंपनी की प्रॉपर्टी का? नहीं, यानी कि मेंबर्स का कंपनी की प्रॉपर्टी में इवन इंश्योरेबल इंटरेस्ट भी नहीं होता है। तो इसको एक केस लॉ के साथ समझेंगे। एक मकौरा वाला केस है, उस केस में क्या हुआ था, एक टिम्बर की कंपनी थी, ये ना एक टिम्बर की कंपनी थी, उस कंपनी की ना कुछ प्रॉपर्टीज थी, उस कंपनी की कुछ प्रॉपर्टीज थी। ये मकौरा था, मकौरा ना उस कंपनी का ओनर था। तो उसने क्या किया, कंपनी के सारे टिम्बर का इंश्योरेंस अपने नाम पे ले लिया, अपने नाम पे इंश्योरेंस ले लिया। क्या वो ऐसा कर सकता है? नहीं, क्योंकि कंपनी की प्रॉपर्टी कंपनी की है, उसकी नहीं है, मकौरा की नहीं है, तो अपने नाम पे इंश्योरेंस नहीं ले सकता। फिर क्या हुआ, आग लग गई, पूरा टिम्बर जल गया। क्या इंश्योरेंस कंपनी लाइबल है मकौरा को क्लेम देने के लिए? मकौरा को क्यों पैसा मिलेगा, उसका टिम्बर ही नहीं था, उसका टिम्बर ही नहीं था, वो अपने नाम पे इंश्योरेंस ले ही नहीं सकता। तो इस केस में इंश्योरेंस कंपनी क्लेम देने के लिए लाइबल नहीं है, क्योंकि मकौरा की प्रॉपर्टी नहीं है, वो टिम्बर मकौरा की नहीं है, तो मकौरा अपने नाम पे इंश्योरेंस नहीं ले सकता। यही वाली बात लिखी हुई है इस केस लॉ में। क्या लिखा हुआ है, Macaura was the holder of nearly all shares of timber company. ये जो मकौरा था ना, ऑलमोस्ट सारे शेयर्स होल्ड करके रखा था एक टिम्बर कंपनी का, तो वो अपने आप को टिम्बर का ओनर समझने लग गया था। ठीक है, he was also the major creditor of the company. हुआ क्या, एम ने कंपनी के सारे टिम्बर अपने नाम पे इंश्योरेंस करा लिए और टिम्बर फायर में जल गया। तो उसने बोला इंश्योरेंस कंपनी से मुझे कॉम्पेंसेशन चाहिए। Insurance company was not liable to him as no shareholder has right over a property for no legal, uh, legal or equitable interest in them. Conclusion क्या है? कंक्लूजन ये है कि इंश्योरेंस कंपनी पैसा देने के लिए लायबल नहीं है, क्योंकि मकौरा का कंपनी की प्रॉपर्टी में कोई अधिकार नहीं बनता है। कंपनी की प्रॉपर्टी कंपनी की होती है, ना कि मकौरा की, ना कि ओनर की। इसीलिए insurance company is not liable to pay any money. With this we are completed with the first feature, that is separate legal entity.
Any doubt in separate legal entity? जल्दी से बता दो, any doubt in separate legal entity? No doubt, ठीक है। अब आते हैं परपेचुअल सक्सेशन में। परपेचुअल सक्सेशन का मतलब मैं आपको बता चुकी हूँ कि अगर, अगर ये पार्टनरशिप फर्म है, याद करो अपन पार्टनरशिप फर्म में पढ़ चुके हैं कि अगर मान के चलो ये तीन लोगों के बीच में पार्टनरशिप फर्म है और ये अपन पार्टनरशिप फर्म में पढ़ चुके हैं कि अगर तीनों मर जाएँगे, अगर तीनों मर जाएँगे तो पार्टनरशिप अपने आप खत्म नहीं हो जाएगी, ऑब्वियसली खत्म हो जाएगी। मान के चलो ये तीनों ने मिलके हेरा फेरी नाम की पार्टनरशिप फर्म बनाई, Hera Pheri and company. And company लिखने से ये कंपनी नहीं बन जाएगी, ये पार्टनरशिप फर्म है, ठीक है। तो ये एक पार्टनरशिप फर्म है हेरा फेरी एंड कंपनी। अब सॉरी, ठीक है, तो ये एक पार्टनरशिप फर्म है, ये तीनों ने मिलकर पार्टनरशिप फर्म बनाई है, बाबूराव, श्याम और राजू। अगर तीनों मर जाते हैं तो पार्टनरशिप फर्म अपने आप खत्म हो जाएगी। अगर तीनों इंसॉल्वेंट हो जाते हैं, तीनों को कुछ हो जाता है तो पार्टनरशिप अपने आप खत्म हो जाएगी। तीनों छोड़ करके चल जाते हैं तो पार्टनरशिप अपने आप खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर मैं बताऊं, एक कंपनी की बात करती हूँ, एक कंपनी को मान के चलो तीन लोग मिलकर के बनाए हैं, ए, बी और सी। तीन शेयर होल्डर्स है कंपनी के, एक कंपनी है उसकी तीन शेयर होल्डर है ए, बी, सी। तीन लोगों ने मिलकर के एक कंपनी बनाई। मैं आपको बताऊं, अगर ए भी मर गया, बी भी मर गया, सी भी मर गया, तो भी कंपनी नहीं मरने वाली अपने आप, कंपनी जिंदा रहेगी। कंपनी में एक इंसान नहीं बचा है, जितने लोग कंपनी से जुड़े हुए थे सब मर गए तो भी कंपनी नहीं मरती, कंपनी जिंदा रहती है। यानी कि मेंबर के एग्जिस्टेंस से कंपनी के एग्जिस्टेंस में फर्क नहीं पड़ता है। और इसको बोलते हैं परपेचुअल सक्सेशन। परपेचुअल मतलब फॉरएवर, चलता ही जाएगा, चलता ही जाएगा। मेंबर भले मर जाए, कंपनी चलती जाएगी, चलती जाएगी, विम बार की तरह। समझ में आया क्या? इसे बोलते हैं परपेचुअल सक्सेशन। मेंबर में कम, मेंबर में गो, फर्क नहीं पड़ता। मेंबर में कम, मेंबर में go, but the company goes on forever, forever, but the company is forever. Man में कम, मैन में go, but the lipstick is forever. ठीक है, तो ये हो गया आपका परपेचुअल सक्सेशन। परपेचुअल सक्सेशन यानी मेंबर में डाई और चेंज। धीरूभाई अंबानी ने रिलायंस बनाई थी, धीरूभाई मर गया, रिलायंस मर गया क्या? नहीं, रिलायंस आज भी जिंदा है। तो क्या मेंबर के मरने से कंपनी मर जाती है? नहीं। तो कंपनी कैसे मरेगी मैडम, कैसे मरेगी कंपनी, बता दो ना प्लीज। अच्छा एक बात बताओ, कंपनी को जन्म कैसे देते हो? कंपनीज एक्ट के द्वारा। कंपनीज एक्ट दो हज़ार के द्वारा। अगर मैं कभी भी टीसीए लिखूं तो समझ जाना मैं Companies Act की बात कर रही हूं, the Companies Act 2013। तो मैं शॉर्ट में कहीं टीसीए 2013 लिखूं तो समझ जाना मैं सीए एक्ट की बात नहीं कर रही हूँ, मैं the Companies Act की बात कर रही हूँ। आप कंपनी को जन्म कैसे देते हो? कानून के according, Indian contract, Indian Companies Act के अकॉर्डिंग तो बंद करना होगा। तो कैसे कर सकते हो मैडम? ऐसे इजी नहीं है, इजी नहीं है मोहिनी का डांस। आपको Companies Act में जो प्रोसीजर लिखा हुआ है वो फॉलो करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को बताना पड़ेगा, गवर्नमेंट गवर्नमेंट मेरे को बंद करना है, मेरे को बंद करना है, तो प्रॉपर प्रोसेस दिया हुआ है, गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ेगा और प्रोसेस फॉलो करके आप अपनी कंपनी को बंद कर सकते हैं। क्या अपने आप बंद हो जाती है क्या कंपनी सबके मरने से? नहीं, अपने आप कतई नहीं होती है। सिर्फ लॉ ही एक कंपनी को जन्म देता है और सिर्फ लॉ ही एक कंपनी को मार सकता है। सिर्फ लॉ ही एक कंपनी को जन्म देता है और सिर्फ लॉ ही एक कंपनी को मार सकता है, खत्म कर सकता है। बात समझ में आई? तो एक कंपनी बनती भी Companies Act के अकॉर्डिंग है और मरती भी Companies Act के अकॉर्डिंग है, लॉ के अकॉर्डिंग। बात समझ में आई? इसे बोला जाता है परपेचुअल सक्सेशन, यानी कि मेंबर में डाई और change but the company goes on till it is wound up. Wound up यानी आप लॉ के अकॉर्डिंग उसको बंद कर रहे हो। जब अपन किसी कंपनी को कानून के अकॉर्डिंग, Companies Act के अकॉर्डिंग बंद करते हैं ना, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं वाइंडिंग अप। वाइंड अप कर रहे हैं, बोलते हैं ना चलो क्लास वाइंड अप करो, यानी बंद करो, क्लास हो गया सब, वाइंड अप करो। तो कंपनी तब तक चलती है जब तक आप लॉ के द्वारा उसको बंद नहीं कर देते। The share of the company may change hands, share holder भले चेंज हो जाए, but it does not affect the existence of company. उससे कंपनी के एग्जिस्टेंस में फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है जो लॉ ने बनाया है, created by law, and law alone can bring an end to its life. Company को सिर्फ लॉ ने बनाया है और सिर्फ लॉ ही Companies Act को खत्म कर सकता है। जैसे सिर्फ हॉरक्रक्स ही वोल्डेमॉर्ट को खत्म कर सकता है, वैसे ही Companies Act को सिर्फ कानून ही खत्म कर सकता है। It is not affected by the death और इंसॉल्वेंसी ऑफ मेंबर। भले ही सारे मेंबर्स, भले ही सारे शेयर होल्डर्स मर जाए, इंसॉल्वेंट हो जाए, मरना है मरो, Companies Act को कोई फर्क नहीं पड़ता है। Companies Act is not affected by the death और इंसॉल्वेंसी ऑफ मेंबर। मैं तो, मैं तो कंटिन्यू करूंगी, मैं तो चलूंगी, ये होता है Companies Act. अब एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एक कंपनी थी, उसमें सौ साल से चल रही थी, ठीक है, अब सौ साल से चल रही है तो परपेचुअल सक्सेशन होगा। There was a company which has seven members, एक कंपनी में सेवन मेंबर्स थे और सारे के सारे मर गए एयर एयरक्राफ्ट में, और प्लेन में जा रहे थे। एक कंपनी के सात मेंबर्स थे, सातों के सातों प्लेन में ट्रैवल कर रहे थे, प्लेन क्रैश हुई, सब मर गए। क्या कंपनी मर जाएगी? केस लॉ आएगा तो ध्यान रखना, सबके सब मर जाए फर्क नहीं पड़ता, कंपनी नहीं मरेगी। Company still exist, company still exist, but partnership firm में ऐसा नहीं होता है मैडम। याद करो, पढ़े थे अपन पार्टनरशिप में कि पार्टनरशिप में जैसे ही सारे पार्टनर मर जाते हैं, पार्टनरशिप अपने आप मर जाती है। बट कंपनी के केस में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि कंपनी एक सेपरेट लीगल पर्सन है। भले ही सारे मेंबर मर जाए कंपनी के, लेकिन कंपनी अभी भी जिंदा है।
हम अभी भी जिंदा हैं, ठीक है। तो इसी के साथ अपना परपेचुअल सक्सेशन होता है कंप्लीट। बहुत ही चिंदी सी बात थी। लिमिटेड लाइबिलिटी वाला जब मैं टाइप्स ऑफ कंपनी पढ़ाऊंगी ना तब समझाऊंगी, अभी छोड़ दो। अभी के लिए बस इतना समझो कि मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है, यानी कि यानी कि पार्टनरशिप के केस में अगर पार्टनरशिप फर्म ने, अगर मान के चलो आपकी एक पार्टनरशिप फर्म है, कौन सी, हेरा फेरी वाली, हेरा फेरी वाली, और उसके तीन पार्टनर्स है, कौन, राजू, श्याम और बाबूराव। अगर पार्टनरशिप फर्म ने कोई लोन लिया है, कोई लोन लिया है पांच करोड़ का और पार्टनरशिप फर्म उस लोन को चुका नहीं पा रही है, तो ये तीनों को ना अपने घर से अपने कपड़े, घर बार, गाड़ी घोड़ा, सब कुछ, ज्वेलरी, गहने सब बेच करके ये लोन चुकाना पड़ सकता है। मतलब इनकी लाइबिलिटी पर्सनल होती है, अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है। याद है पार्टनरशिप के केस में पढ़े थे, पार्टनरशिप के केस में अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, यानी पार्टनरशिप की उधारी के लिए इनको अपना घर बार, गाड़ी घोड़ा सब कुछ बेचना पड़ सकता है, सब कुछ बेच के लोन चुकाना पड़ सकता है, अपने घर से अपने गहने बेच के, अपने बीवी बच्चों के गहने बेच के पैसा चुकाना पड़ सकता है। ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है पार्टनरशिप का। बट रिलायंस के केस में अगर एक एग्जांपल दूं, कंपनी के केस में क्या होता है, अगर कंपनी पांच करोड़ का लोन ले रही है तो ये पे करने के लिए सिर्फ कंपनी ही लाइबल है, शेयर होल्डर्स अनलिमिटेड लाइबल नहीं होते हैं। मतलब शेयर होल्डर्स को नहीं बोला जा सकता कि भैया कंपनी जो है ना पैसा नहीं दे पा रही है, आप जाओ अपने घर से अपना गहना बेच करके लाके कंपनी की उधारी चुकाओ, नहीं बोल सकते, नहीं बोल सकते, नहीं बोल सकते। समझ में आया क्यों? शेयर होल्डर, अब एक बात बताओ, रिलायंस के तो लाखों शेयर होल्डर है, छोटा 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 छोटा, माना कि मेजर पोर्शन साठ सत्तर परसेंट पूरा मुकेश अंबानी फैमिली के पास है, अंबानी ग्रुप के पास है, प्रमोटर ग्रुप के पास है, लेकिन जो बचे कुछ तीस परसेंट है वो तो पूरी जनता में फैला हुआ है, पूरी जनता में फैला हुआ है। तो पूरे जो बचा कुचा तीस परसेंट है वो तो पूरी पब्लिक में फैला हुआ है। कितने लोग रिलायंस के शेयर होल्डर होंगे? क्या हम सबको बोलेंगे भैया घर से पैसा लेकर के आओ, घर से पैसा लेकर के आओ, रिलायंस पैसा नहीं चुका पा रही है, क्या हम देंगे रिलायंस की उधारी के लिए पैसा? नहीं देंगे ना। तो कंपनी के केस में क्योंकि कंपनी एक अलग इंसान होती है और मेंबर एक अलग इंसान होते हैं, तो मेंबर्स को नहीं बोला जा सकता कि भैया कंपनी की उधारी चुकाने के लिए आपको अपने घर से भी पैसा लाना पड़ सकता है, आपके ऊपर पर्सनल लाइबिलिटी नहीं आएगी। यानी कि लाइबिलिटी जो होती है ना वो लिमिटेड होती है, एक लिमिट होती है, अनलिमिटेड नहीं होती है। और कितनी लिमिटेड होती है? नॉर्मली अगर मैं कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स की बात करूँ तो मान के चलो मैंने अगर दस रुपए का पार्ले जी खरीदा, मैंने अगर दस रुपए का पार्ले जी खरीदा और मेरे जेब में पैसे नहीं थे, मेरे जेब में चार रुपए थे, तो मैंने चार रुपए उनको दे दिया। कितना पैसा देने का बचा है? छह रुपए देने का बचा है। तो मेरी लाइबिलिटी कितनी है मैडम अभी मेरे सर पे उधारी कितनी है? मेरे सर पे उधारी है छह रुपए की, क्योंकि मैंने दस रुपए का पार्ले जी खरीदा, दुकानदार को चार रुपए दे दिए, बोला भैया मेरे जेब में ना चार का ही सिक्का था, मैं छह रुपए आपको कल दे दूंगी, तो अभी मैंने छह रुपए बचाए देना, तो मेरे सर पे उधारी कितनी है? छह रुपए की, मेरी उधारी छह रुपए की है सिर्फ। उसी तरह से कंपनी में क्या होता है कि मान के चलो ये मैं हूँ और ये कंपनी है और ये हमारी परी हो रही है, ठीक है, ये मैं हूँ, ये कंपनी है। मैंने दस रुपए के शेयर खरीदे, मैंने दस रुपए के कंपनी का शेयर खरीदा, मैंने दस रुपए का कंपनी का एक शेयर खरीदा। क्या मैं कंपनी की शेयर होल्डर बन गई? हाँ मैडम, मैंने एक शेयर खरीदा रिलायंस का। क्या मैं कंपनी की शेयर होल्डर बन गई? हाँ मैडम, मैं कंपनी की शेयर होल्डर बन गई। लेकिन मेरी लाइबिलिटी कितनी बनती है? क्या मुके, क्या रिलायंस इंडस्ट्रीज मेरे को बोल सकता है ला पैसा ला, उधारी नहीं चुका पा रहे हम, ला अपने घर से पैसा ला, ऐसा बोल सकता है? नहीं, मेरी उधारी कितनी बनती है? मैंने दस रुपए का शेयर खरीदा, मान के चलो मैंने अभी तक तीन रुपए, मैंने अभी तक पांच रुपए दे दिया, पांच रुपए दे दिया, पांच रुपए देने का बचा है, तो मेरी लाइबिलिटी कितनी बची है मैडम? मैक्सिमम पांच रुपए है, मैक्सिमम पांच रुपए। मैं उससे ज्यादा कंपनी को एक फूटी कौड़ी देने के लिए लाइबल नहीं हूँ। तो मतलब मेरी लाइबिलिटी रहती है जितना देने का बचा है। जो मैंने शेयर खरीदा ना, उसका फेस वैल्यू, ये जो दस रुपए है ना, इसको फेस वैल्यू बोलते हैं, नॉमिनल वैल्यू बोलते हैं। अकाउंट्स में पढ़, पढ़े होगे मेरे हिसाब से, अकाउंट्स में पढ़े होगे, इतना जानते होगे फेस वैल्यू क्या होती है, ठीक है। तो एक दस रुपए का शेयर खरीदा मैंने, तो ये जो दस रुपए ना, ये उसकी फेस वैल्यू है, जिसको हम नॉमिनल वैल्यू भी बोलते हैं। तो अगर मैंने दस रुपए का शेयर खरीदा, पांच रुपए दे दिया, पांच रुपए देने का बचा है, तो ये जो अनपेड वैल्यू है ना, उतनी ही मेरी लाइबिलिटी बनती है। और अगर मैं पूरा पैसा दे दूं, मैंने बचा कुचा पांच रुपए भी दे दिया, यानी कि पूरा दे दिया मैडम, अब मेरी लाइबिलिटी एक फूटी कौड़ी की नहीं बनती है, कंपनी मेरे से एक पैसा नहीं मंगवा सकती अपनी उधारी पे करने के लिए, समझ रहे हो? तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज होता है कंपनी बना के बिजनेस करने का। इसीलिए लोग आजकल सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप नहीं बना करके ज्यादा से ज्यादा लोग एलएलपी और कंपनीज बनाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको कंपनी में लिमिटेड लाइबिलिटी का बेनिफिट मिलता है। ये कंसेप्ट है आपका लिमिटेड लाइबिलिटी का। अब ये गारंटी वाला क्या होता है, अनलिमिटेड क्या होता है, ये जब मैं टाइप्स ऑफ कंपनी पढ़ाऊंगी ना तब पढ़ाऊंगी। मैंने आपको बेसिक मतलब बता दिया है, मतलब मैं, मैंने बेसिकली आपको फर्स्ट वाला पॉइंट बता दिया है, सेकंड और थर्ड पॉइंट को पेंडिंग कर दो। फर्स्ट वाले पॉइंट में क्या बोल रहा है, जो लाइबिलिटी होती है मेंबर्स की, it depends on the type of company. जो सबसे जो, सबसे जो बेसिक टाइप ऑफ कंपनी होती है वो होती है कंपनी लिमिटेड बाय शेयर। उस केस में debts of the company do not become debt of share holder. अगर कंपनी का कोई डेट है, कंपनी का डेट यानी उधार, अगर कंपनी ने कोई उधार लिया है तो वो कंपनी की उधारी है, वो शेयर होल्डर्स की पर्सनल उधारी नहीं है, तो मेंबर्स लायबल नहीं होंगे कंपनी की उधारी चुकाने के लिए। लाइबिलिटी ऑफ मेंबर लिमिटेड होती है up to the nominal value of the shares held by them. मैंने जितना शेयर खरीदा है, मैं जितना शेयर होल्ड कर रही हूँ, उसी का नॉमिनल वैल्यू देने के लिए मैं लायबल हूँ, उससे ज्यादा मेरे से आप नहीं मंगा सकते। समझ रहे हो मेरी बात को? तो यहाँ पर क्या लिखा है, the liability of member of the company is limited to the nominal value of shares held by them. In no case can the share holders be asked to pay anything more than the unpaid value. Unpaid value यानी जितना देने का बचा है। मैंने दस रुपए का पार्ले जी खरीदा, दस रुपए का शेयर खरीदा, चार रुपए दे दिया, छह रुपए देने का बचा है, तो मैं सिर्फ अनपेड वैल्यू यानी जो देने का बचा है सिर्फ छह रुपए देने के लिए लायबल हूँ, उससे ज्यादा देने के लिए लायबल नहीं हूँ। ये सबसे बेसिक केस होता है। ये नॉर्मली कंपनी के केस में जो लायबिलिटी होती है वो लिमिटेड होती है। बात समझ में आई? ये लिमिटेड लाइबिलिटी वाला पॉइंट समझ में आया? लिमिटेड लाइबिलिटी यानी कंपनी की उधारी के लिए मेरे को घर से पैसा लाना नहीं पड़ सकता, मैं कंपनी को उतना ही पैसा दूंगी जितना मेरा शेयर का देने का बचा है, उससे ज्यादा मैं कंपनी को एक पैसा देने के लिए लायबल नहीं हूँ, ना ही कंपनी की उधारी चुकाने के लिए लायबल हूँ। मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। कंपनी की जो लाइबिलिटी है वो कंपनी की ही लाइबिलिटी है, उसको हम मेंबर्स की लाइबिलिटी नहीं मानते हैं। इतना समझ में आया? लिमिटेड लाइबिलिटी समझ में आई? लिमिटेड लाइबिलिटी समझ में आई? लिमिटेड लाइबिलिटी समझ में आई? Yes, okay. Artificial legal person वाला पॉइंट अपने ऑलरेडी हो चुका है, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ आर्टिफिशियल लीगल पर्सन, और ये फर्स्ट वाला पॉइंट सेम ही है। ये जो फर्स्ट वाला पॉइंट अपन ने पढ़ा था ना सेपरेट लीगल एंटिटी, और ये फोर्थ वाला point artificial legal person same ही है। आर्टिफिशियल लीगल पर्सन क्या बोलता है कि कंपनी माना एक नेचुरल पर्सन नहीं है, मतलब नेचुरल मतलब ये देखो ये हम नेचुरल इंसान है, नेचुरल मतलब आप सांस ले सकते हो, खाना खा सकते हो, बोल सकते हो, चल सकते हो, फिर सकते हो, लेकिन कंपनी एक नेचुरल पर्सन नहीं है, लेकिन आर्टिफिशियल लीगल पर्सन है। क्यों? लॉ की नजरों में वो एक पर्सन है, यानी कि वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, केस कर सकती है, प्रॉपर्टी खरीद सकती है, खाता खुलवा सकती है, लोन ले सकती है, ये सारी चीजें वो कर सकती है। तो इसलिए कंपनी क्या है? कंपनी का आर्टिफिशियल पर्सन है जो कि created by process other than natural birth. Natural birth मतलब नेचुरल जिस तरीके से बच्चे को जन्म दिया जाता है वैसे ही कंपनी को जन्म नहीं दिया जाता है, कंपनी को लॉ जन्म देती है, इसीलिए it is created by other than the process of natural birth, इसीलिए इसको आर्टिफिशियल पर्सन बोला जाता है। तो प्लीज ध्यान रखना, कंपनी को एक आर्टिफिशियल लीगल पर्सन बोला जाता है जो कि एक लीगल पर्सन है। लॉ की नजरों में कंपनी एक इंसान है, लॉ की नजरों में, कानून की नजरों में कंपनी एक इंसान है जो कि कौन बनाता है? लॉ बनाता है, क्रिएटेड बाय लॉ। इसका मतलब क्या है आर्टिफिशियल लीगल पर्सन का? कि वो अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती है, अपने नाम पे खाता खुलवा सकती है, अपने नाम पे लोन ले सकती है, अपने नाम पे लाइबिलिटी इंकर कर सकती है, अपने नाम पे कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, अपने नाम पे केस कर सकती है, और कोई दूसरा भी कंपनी के नाम पे केस कर सकता है। ऑलरेडी हो चुका है क्या? हाँ मैडम, ये सारे पॉइंट सेपरेट लीगल एंटिटी में ऑलरेडी हो चुके हैं, रिपीटेड पॉइंट्स हैं। तो क्या कंपनी केस कर सकती है? Yes, it can sue. Sue यानी I will sue you, मैं तुम्हारे अगेंस्ट केस कर दूंगी। तो क्या कंपनी केस कर सकती है? यस। और क्या कोई दूसरा बंदा कंपनी के अगेंस्ट केस कर सकता है? Yes, it can be sued. Be sued यानी कोई दूसरा भी कंपनी के अगेंस्ट केस कर सकता है। इसका मतलब कंपनी का आर्टिफिशियल पर्सन है। अब आर्टिफिशियल पर्सन का मेन पॉइंट, मेन मतलब ये वाला है, अभी तक तो अपन सेपरेट लीगल एंटिटी पढ़ रहे थे, ठीक है। आर्टिफिशियल पर्सन मतलब माना कंपनी लोन ले सकती है, अब क्या कंपनी खुद चल के जाएगी बैंक में और एसबीआई को बोलेगी एसबीआई एसबीआई लोन दे दो? क्या कंपनी खुद चल के जाएगी? नहीं। कंपनी कैसे चलेगी भाई? कंपनी के पैर होते हैं क्या? नहीं होते हैं। कंपनी का मुंह होता है क्या? कैसे बोलेगी कंपनी, कैसे बोलेगी कंपनी बैंक में जाके कि बैंक बैंक मेरे को लोन दे दो? कंपनी का मुंह होता है? नहीं। कंपनी का चेहरा होता है? नहीं। कंपनी के हाथ पैर होते हैं? नहीं। कंपनी चल सकती है? नहीं। तो कंपनी बात कर सकती है क्या? नहीं। तो कंपनी चलाने के लिए कोई इंसान होना चाहिए ना जो कंपनी के पीछे खड़ा होके कंपनी के नाम पे कंपनी को चला रहा है, होना चाहिए कि नहीं? क्योंकि कंपनी एक नेचुरल पर्सन नहीं है, मात्र ही एक आर्टिफिशियल पर्सन है, तो कोई इंसान होना चाहिए ना जो कंपनी को डे टू डे चलाए, कंपनी को मैनेज करे। हाँ जी, तो कोई इंसान होना चाहिए ना जो कंपनी के बिहाफ में बैंक में जाए और बोले बैंक बैंक ये कंपनी को लोन चाहिए, कंपनी के नाम पे लोन दे दो। होता है ना, जैसे मान के चलो एक इंसान है, पैरालाइज्ड है, उसके भी आप में कोई काम करना है, कोई दूसरा इंसान होता है ना जो उसके नाम पे काम करता है। वैसे ही कंपनी, कंपनी का आर्टिफिशियल पर्सन है, बोल नहीं सकती, चल नहीं सकती, तो उसको मैनेज करने के लिए पीछे कोई जीता जागता नेचुरल इंसान होना चाहिए कि नहीं? हाँ जी, तो कंपनी के पीछे ना, कंपनी के पीछे कंपनी का नाम यूज करके जो लोग काम कर रहे होते हैं, जो नेचुरल इंसान होते हैं, कोई नेचुरल इंसान चाहिए ना जो बोल सके, उनको हम बोलते हैं डायरेक्टर्स। डायरेक्टर्स, तो डायरेक्टर्स लोग जो होते हैं वो कंपनी के नाम पे एक्ट करते हैं, कंपनी के नाम पे काम करते हैं, कंपनी के बिहाफ में काम करते हैं, क्योंकि कंपनी बोल नहीं सकती, चल नहीं सकती, तो कोई इंसान होना चाहिए जो कंपनी के नाम पे काम करे, उनको बोला जाता है डायरेक्टर्स, जो डे टू डे मैनेजमेंट करते हैं। तो क्योंकि कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन है, it can act only through human, खुद तो काम नहीं कर सकती तो किसी ह्यूमन बीइंग के थ्रू ही काम करेगी ना। तो जिस जो जो एजेंट होता है कंपनी का वो होते हैं डायरेक्टर्स। तो डायरेक्टर्स क्या कंपनी के एजेंट है? हाँ, डायरेक्टर्स एक्ट एज एजेंसी, मतलब क्या डायरेक्टर्स कंपनी के एजेंट है? Yes, they are the agent of company. But इसका मतलब अगर मान के चलो मुकेश अंबानी डायरेक्टर है, डायरेक्टर है, ठीक है, रिलायंस का, तो क्या वो कंपनी का एजेंट है? यस, कंपनी का तो एजेंट है। एक बात बताओ, मैं भी रिलायंस की शेयर होल्डर हूं, मैं भी रिलायंस की शेयर होल्डर हूं, क्या मुकेश अंबानी मेरा भी एजेंट है? Of course no, of course no. तो जो डायरेक्टर होता है वो कंपनी का एजेंट होता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो सारे मेंबर्स का भी एजेंट है, नहीं, मेंबर्स अलग होते हैं, कंपनी अलग होती है। जो डायरेक्टर होते हैं वो कंपनी के बिहाफ में काम करते हैं और डायरेक्टर के काम के लिए कंपनी लायबल होती है, क्योंकि वो कंपनी का नाम यूज करके काम करते हैं, इसीलिए उनको कंपनी का एजेंट बोला जाता है। जैसे मान के चलो रिलायंस को लोन लेना है पांच करोड़ का, तो वो खुद तो एसबीआई में चल के नहीं जा सकती, खुद तो जाके एसबीआई को नहीं बोल सकती कि एसबीआई एसबीआई लोन चाहिए। अब रिलायंस के बिहाफ में कोई नेचुरल इंसान होना चाहिए कि नहीं जो एसबीआई में जाए और एसबीआई को बोले एसबीआई एसबीआई रिलायंस को लोन चाहिए, रिलायंस को आप पांच करोड़ का लोन दे दो, और रिलायंस के बिहाफ में साइन करके दे देगी डॉक्यूमेंट वगैरह में। तो कोई इंसान होना चाहिए कि नहीं, उस इंसान को बोलते हैं हम डायरेक्टर्स, जो कंपनी के बिहाफ में काम करते हैं। अभी किसके बिहाफ में काम कर रहे हैं? कंपनी के बिहाफ में ना।
तो इन्होंने लोन लिया, लेकिन किसके लिए लोन लिया? कंपनी के नाम पे कंपनी के लिए लोन लिया। तो इनके काम के लिए क्या कंपनी लायबल होती है? यस। तो directors are the agent of the company but they are not the agent of the shareholders. Company और शेयर होल्डर्स अलग अलग होते हैं। तो क्या वो एजेंसी एक्ट करते हैं? यस, मतलब वो कंपनी के एजेंट है, यस। बट क्या वो मेंबर्स के भी एजेंट है? No, they are not the agent of members, which means director can either on their own और through common seal can authenticate the formal acts. यानी डायरेक्टर्स जो है ना कंपनी के बिहाफ में साइन कर सकते हैं, उनके पास अथॉरिटी होता है, और इसीलिए company is an artificial legal person. ये होता है अपना फोर्थ वाला पॉइंट। लास्ट वाला पॉइंट करते हैं, उसके बाद मैं आपको ब्रेक दे दूंगी। कॉमन सील छोटा सा पॉइंट है। कॉमन सील क्या होता है? ऑफिशियल सिग्नेचर होता है, ऑफिशियल सिग्नेचर। देखो आप देखे होगे ना कई सारे लीगल पेपर में ऐसे ब्लू कलर का ठप्पा होता है जिसको ऐसे ब्लू इंक में डाला जाता है, फिर ऐसे डॉक्यूमेंट्स में ऐसे ठप्पा मारा जाता है ब्लू इंक में ऐसे लगा करके। कभी ठप्पा मारे हो किसी लीगल डॉक्यूमेंट में, उसको बुलाता है ऑफिशियल सील। तो क्योंकि कंपनी साइन नहीं कर सकती, क्या कंपनी साइन कर सकती है? नहीं, कंपनी साइन नहीं कर सकती। तो कंपनी का होता है ऑफिशियल सील जिसको हम डॉक्यूमेंट्स में लगा करके उसको ऑथेंटिकेट करता है डॉक्यूमेंट को। तो कॉमन सील क्या होता है? कॉमन सील जो होता है ऑफिशियल सिग्नेचर होता है कंपनी का, जिसको आप डॉक्यूमेंट्स में ऑथेंटिकेट करने के लिए अफिक्स करते हैं। अफिक्स करते हैं मतलब डॉक्यूमेंट में ऐसे लगाते हैं ठप्पा। तो it is affixed by officer और employee of the company in every document. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पहले ना हर कंपनी के लिए कॉमन सील होना जरूरी था, पहले हर कंपनी के लिए कॉमन सील होना जरूरी था, but according to Companies Act 2013, sorry Companies Act में अमेंडमेंट आया 2015 में, 2015 में एक अमेंडमेंट आया, उस अमेंडमेंट ने ये कॉमन सील रखना ऑप्शनल कर दिया। ऑप्शनल कर दिया यानी अब हर कंपनीज को कॉमन सील होना जरूरी नहीं है। तो मैम ऑथेंटिकेट कैसे करेंगे? नॉर्मली डायरेक्टर साइन करते हैं। तो मैम ऑथेंटिकेट कौन करेगा डायरेक्ट डॉक्यूमेंट को? ये कौन बोलेगा कि डॉक्यूमेंट सही है? साइन तो होना चाहिए, बिना साइन के तो वो डॉक्यूमेंट एक्सेप्टेबल ही नहीं होगा। तो नॉर्मली हर कंपनी के लिए कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल हो गया है। आप चाहो तो आपकी कंपनी का कॉमन सील बनवाओ, आप चाहो तो आपकी कंपनी का ठप्पा मत बनवाओ। तो कॉमन सील होना जरूरी है क्या? नहीं, ऑप्शनल है। तो कंपनी ऑथेंटिकेट कैसे करेगी? नॉर्मली अगर कंपनी के पास कॉमन सील नहीं होता है तो कैसे हम डॉक्यूमेंट को ऑथेंटिकेट करते हैं? दो डायरेक्टर साइन करते हैं, या फिर अगर कंपनी सेक्रेटरी है तो एक डायरेक्टर और एक कंपनी सेक्रेटरी साइन करता है। यानी कि अगर उस कंपनी में सीएस नहीं है तो दो, दो डायरेक्टर का साइन चाहिए होता है, और अगर उस कंपनी में सीएस है तो एक डायरेक्टर और एक सीएस का साइन चाहिए होता है उस डॉक्यूमेंट को ऑथेंटिकेट करने के लिए, उस डॉक्यूमेंट को ऑथेंटिकेट करने के लिए। अगर सीएस नहीं है तो दो डायरेक्टर का साइन चाहिए होता है, अगर उस कंपनी में सीएस है तो एक डायरेक्टर और एक कंपनी सेक्रेटरी का साइन चाहिए होता है किसी भी डॉक्यूमेंट को ऑथेंटिकेट करने के लिए।
मतलब कोई भी डॉक्यूमेंट है वो वैलिड तभी एक्सेप्ट होगा जब उसमें कम से कम एक डायरेक्टर और एक सीएस का साइन होगा, और सीएस नहीं है तो कम से कम अगर दो डायरेक्टर का साइन होगा तो। अच्छा मैडम, अगर कंपनी के पास कॉमन सील है तो, अगर कंपनी के पास कॉमन सील है, ऑप्शनल है ना, ऑप्शनल है यानी कोई कंपनी के पास होगा कोई कंपनी के पास नहीं होगा। अगर कंपनी के पास कॉमन सील है तो कुछ कुछ डॉक्यूमेंट्स होता है जिसमें कंपलसरी हो जाता है कॉमन सील लगाना, अगर है तो, नहीं है तो कंपलसरी नहीं है, बट अगर आपके पास कॉमन सील है तो कुछ कुछ डॉक्यूमेंट्स में कंपलसरी हो जाता है आपको कॉमन सील ठप्पा लगाना। तो इसलिए यहाँ पर लिखा है the document which need to be authenticated by common seal will be required to be done only if the company opt, opt to have a common seal. यानी कि अगर कंपनी ने ऑप्ट किया कि मुझे कॉमन सील होना, कंपनी ने ऑप्ट किया हमारा ठप्पा होना, अगर कंपनी के पास कॉमन सील है तो उस केस में कुछ कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे होते हैं, जैसे कौन कौन से डॉक्यूमेंट होता है पढ़ना जरूरी नहीं है, बट मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता सकती हूँ, जैसे कि शेयर सर्टिफिकेट होता है, जैसे कि एक पावर ऑफ अटॉर्नी होता है, जैसे कि बिल्स ऑफ एक्सचेंज होता है। बिल्स ऑफ एक्सचेंज जानते होगे क्या होता है, अकाउंट्स के स्टूडेंट हो तो इलेवन ट्वेल्थ अकाउंट्स में पढ़े होगे, B R, B R B P, bills receivable, bills payable, bills of exchange chapter पढ़े होगे अकाउंट्स में। तो ये कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट होते हैं जिसमें बोला गया कि अगर आपके पास कॉमन सील है तो इन डॉक्यूमेंट में तो जरूर से लगाना पड़ेगा, जरूर से लगाना पड़ेगा। सारे डॉक्यूमेंट्स में कॉमन सील फिक्स करना जरूरी नहीं होता है, बट अगर आपके पास कॉमन सील है तो ये कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स है जिसमें कॉमन सील लगाना जरूरी हो जाता है। अगर नहीं है तो मत लगाओ, नहीं है तो जरूरी नहीं है, बट अगर है तो कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं जहाँ कंपलसरी हो जाता है। तो वही यहाँ पर बोला गया document which need to be authenticated. कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे होते हैं जिसमें कॉमन सील के द्वारा ऑथेंटिकेट करना होता है, मतलब कॉमन सील लगाना होता है if company has opted for common seal. अगर कंपनी के पास कॉमन सील है तो, अगर कंपनी के पास कॉमन सील नहीं है तो डायरेक्टर साइन करेंगे, कम से कम दो डायरेक्टर, और अगर सीएस है तो एक डायरेक्टर और एक सीएस, इस तरह से ऑथेंटिकेट किया जाता है। ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये काट दो, ये जो मैंने हाईलाइट नहीं किया उसको काट दो, उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। बस ये वाला पॉइंट पढ़ लेना, फर्स्ट वाली लाइन, कि जो कॉमन सील है वो ऑप्शनल हो गया है, जरूरी नहीं है हर कंपनी के पास कॉमन सील हो। आपको मर्जी है तो अपना ठप्पा बनवाओ, आपको नहीं मन है तो अपना ठप्पा मत बनवाओ। कॉमन सील होना जरूरी नहीं है। कॉमन सील क्या होता है, कंपनी का ऑफिशियल सिग्नेचर होता है। So all this are the features of companies. Are we clear with this? Yes, any doubt in features of companies? Any doubt in features of companies? Any doubt in features of companies? No doubt, okay ठीक है। तो अब ब्रेकफास्ट ब्रेक लेते हैं, आप लोग ब्रेकफास्ट कर लो। साढ़े ग्यारह तक कर लोगे क्या? साढ़े ग्यारह तक कर लोगे? इलेवन थर्टी अपन रिज्यूम करेंगे। इलेवन थर्टी से दो बजे तक क्लास चलेगी तो चलेगा क्या? दो बजे तक क्लास चलेगी चलेगा। ढाई eleven thirty to twelve thirty, one thirty to, ढाई घंटा। नो मैम, वन थर्टी, ओके। दो बजे क्या काम है? थक जाओगे कि कुछ काम है? कुछ काम नहीं है, आज कंप्लीट करवा दो। आज मैं ट्राई कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, बहुत डिटेल में समझाना पड़ता है ना, नया नया टॉपिक है, पूरा फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो कंपनी के बारे में, तो क्या है ना, एक एक वर्ड को मीनिंग बताना पड़ता है, एक एक वर्ड को समझाना पड़ता है, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। और मेरा कभी मैं रटवाने के फेवर में होती नहीं हूँ कि रट लो वाला, तो इसलिए मैं समझाती हूँ हर चीज़ को, तो थोड़ा टाइम लग जाता है, but I try at least आधा से ज़्यादा चैप्टर कर, करवा दूँ। अ, अच्छा, अगर आज कंपनी तक कंप्लीट नहीं हुआ तो कल भी कर लेंगे क्या सुबह क्लास? कल सुबह क्लास कर लेंगे क्या? बनेगा? कल भी ले लेना, चलेगा ना? हाँ वेरी गुड, चलेगा, बहुत बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन, चलेगा, ठीक है। तो आज आधा कर लेंगे Companies Act, कल आधा कर लेंगे, तो अपना Companies Act आज और कल में कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद ऑब्वियसली परसों दिवाली है तो परसों क्लास नहीं होगी, और दिवाली के अगले दिन ट्वेंटी सेवन को तो मैं आ जाऊंगी, ट्वेंटी सेवन को मैं आ जाऊंगी, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स दो दिन ऑनलाइन क्लास लेके देखते हैं, एलएलपी कर लेंगे, क्योंकि एलएलपी ना पाँच मार्क्स का चैप्टर है, मतलब वेटेज भी नहीं है उसका एग्जाम में, वेटेज भी नहीं है, बीस पेज का चैप्टर है, बस थोड़े बहुत अमेंडमेंट है। तो एलएलपी अपन दिवाली के बाद कर लेंगे, आज और कल में अपन Companies Act कंप्लीट कर लेंगे। एलएलपी का वेटेज ज़्यादा नहीं है, एलएलपी एकदम फुद्दू चैप्टर है, फुद्दू चैप्टर, उसका वेटेज ज़्यादा है ही नहीं, लाइक इसका चार गुना वेटेज कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बीस मार्क्स का आता है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बीस मार्क्स का आता है, तो एलएलपी फुद्दू चैप्टर है, तुरंत हो जाएगा। तो दिवाली के अगले दिन एलएलपी कर लेंगे और कल अपन Companies Act कंप्लीट कर लेंगे, आज आधा Companies Act कर लेंगे, कल रिमेनिंग Companies Act कर लेंगे, कल Companies Act कंप्लीट कर लेंगे, दिवाली के अगले दिन एलएलपी कंप्लीट कर लेंगे। और जब मैं फिजिकल आऊंगी ना तो मैं फेस टू फेस आपको सोगा कराऊंगी, चलेगा? चलेगा, ठीक है। तो आधे घंटे का ब्रेक, मतलब बीस मिनट का ब्रेक, इलेवन थर्टी मिलते हैं, ठीक है।